मास्टर बैच 2.0 के लेक्चर नंबर 33 में आप सब लोगों का स्वागत है। तो ये है यूनिट नंबर 4 ऑप्टिक्स का लेक्चर नंबर 9 और आज की इस क्लास का हमारा टॉपिक है Diffraction ऑफ लाइट। तो आज की इस क्लास में हम इसी टॉपिक के ऊपर बेस्ड TGT, PGT और जीआईसी के प्रीवियस ईयर और कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो आपको बता दें कि इसके पहले हमने जो तीन यूनिट कंप्लीट कराए हैं वो है आपके mechanics, thermal physics and wave and oscillation. तो ये तीनों यूनिट प्रॉपर तरीके से कंप्लीट हो चुके हैं, जिनके lectures आपको प्लेलिस्ट में मास्टर बैच 2.0 नाम से जो प्लेलिस्ट है उसमें सारे लेक्चर आपको सीक्वेंस में मिल जाएंगे। चौथा यूनिट हमने स्टार्ट किया था ऑप्टिक्स का और ये यूनिट भी आपका अब कंप्लीट होने वाला है। इसके बाद सिर्फ दो और लेक्चर होंगे। आपका एक काफी लंबा जो यूनिट है, काफी ज्यादा वेटेज वाला यूनिट है ऑप्टिक्स, वो भी कंप्लीट हो जाएगा। तो इसके बाद सिर्फ दो टॉपिक आपके बच रहे हैं, पोलराइजेशन ऑफ लाइट और लेजर। तो ये दोनों टॉपिक के बाद आपके चार यूनिट प्रॉपर तरीके से कंप्लीट हो जाएंगे, ठीक है ना। तो सारे लेक्चर आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे और जितने भी टॉपिक हम यहां पर मास्टर बैच 2.0 में डिस्कस करते हैं उन सारे lectures के जो थियरी वाले lectures हैं, जिनको हम Supplementary lecture बोल रहे हैं, जिसको हमने पिछली वाली वैकेंसी में 2021 में पढ़ाया हुआ था, उन सारे lectures के जो लिंक हैं वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे टॉपिक वाइज। जैसे ये आपका Diffraction का आज का लेक्चर है तो इसमें हम Diffraction के न्यूमेरिकल डिस्कस करेंगे, लेकिन Diffraction को आपको डिटेल में अगर पढ़ना है तो इसके Supplementary lecture को आपको पहले देखना होगा, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। आप वहां से जाकर के इसको प्रॉपर तरीके से देख लीजिए, उसके बाद आप इस लेक्चर को देख सकते हैं, ठीक है। और किसी भी टॉपिक का आपको नोट्स चाहिए तो आप प्ले स्टोर से Physics Scholar का ऐप इंस्टॉल कर लीजिए और उसमें आप TGT, PGT, GIC की बैच के लिए रजिस्टर कर दीजिए। हम आपको टाइम मिलते ही बैच में अलाउ कर देंगे, तो नोट्स का एक्सेस आपको मिल जाएगा। और जो भी क्वेश्चंस हम यहाँ पर मास्टर बैच 2.0 में आज तक डिस्कस किए हैं या जो भी आगे डिस्कस करेंगे, उन सारे क्वेश्चंस का पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगा, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। आप वहां से टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। और बहुत जल्द ऐप के ऊपर आपका टेस्ट सीरीज आने वाला है, यूपी पीजीटी का और यूपी TGT का बिल्कुल सेपरेट आपका टेस्ट सीरीज लॉन्च होने वाला है, बहुत ही जल्द लॉन्च होने वाला है। तो आप प्ले स्टोर पर जाकर के ऐप को इंस्टॉल कर लीजिए और जब भी आपका टेस्ट सीरीज आएगा अगले दो से तीन दिन के अंदर हम आपको वहां पर अनाउंस कर देंगे, वहां पर आपको इंफॉर्मेशन मिल जाएगी, ठीक है। चलिए तो क्लास को स्टार्ट करते हैं और आज की क्लास भी काफी इंपॉर्टेंट है और इंटरेस्टिंग है, क्योंकि आपका जो देखिए Diffraction ऑफ लाइट टॉपिक है इसमें बहुत सारी चीजें हैं। एक तो आपका जो मिसिंग ऑर्डर वाला क्वेश्चन आता है, दूसरा आपका ग्रेटिंग एलिमेंट का जो क्वेश्चन आता है, ठीक है। इसके अलावा आपका जो जो आपका स्लिट की जो विड्थ होती है उसके क्वेश्चंस आते हैं। तो काफी क्वेश्चन इसमें हैं जो चार से पांच ऐसे फार्मूले हैं जिनके ऊपर ज्यादातर क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। इसके अलावा Diffraction में आपने जितनी भी प्रॉपर्टीज वगैरह पढ़ी है, जिस जिस तरीके से आपको फ्रिंज पैटर्न दिखाई देता है, उन सारी प्रॉपर्टीज के ऊपर, उनके फार्मूले के ऊपर भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, है ना। एक ग्रेटिंग का जो आपका क्वेश्चन आता है रिजॉल्विंग पावर का, वो बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है और उससे बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं। तो काफी इंपॉर्टेंट लेक्चर है, इसको भी आपको अच्छे से कवर करना है। और आज की इस क्लास में भी टोटल थर्टी क्वेश्चन है, तो लेक्चर थोड़ा लेंदी हो जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन देखिए, क्वेश्चन नंबर वन में कह रहे हैं कि for diffraction at a single slit the width of central maximum is dot dot the wavelength of light. यानी कि एक रेखा छिद्र के विवर्तन में केंद्रीय उच्चिष्ट की चौड़ाई प्रकाश के तरंगदैर्ध्य के ऊपर किस तरीके से डिपेंड करती है, आपको ये बताना है। ठीक है, तो सिंगल स्लिट के डिफ्रैक्शन की बात करें हम, सिंगल स्लिट का जो डिफ्रैक्शन पैटर्न होता है, आपको पता है ये सिंगल स्लिट है, अगर यहाँ से लाइट जाए और डिफ्रैक्शन हो जाए तो डिफ्रैक्शन के बाद जो हमें यहाँ पैटर्न दिखाई देता है, इसके जस्ट सामने हमें जो मिलता है that is called central maxima, उसके बाद ये मिनिमा, फिर यहाँ पर सेकेंडरी मैक्सिमा, इस तरीके से ये आपको पैटर्न दिखाई देता है, है ना। ये है आपका सिंगल स्लिट डिफ्रैक्शन पैटर्न। तो इसमें कह रहे हैं कि ये जो आपका सेंट्रल मैक्सिमा है, यानी केंद्रीय उच्चिष्ट है या प्रिंसिपल मैक्सिमा इसको बोलते हैं, इसकी जो चौड़ाई है वो प्रकाश के तरंगदैर्ध्य पर किस तरीके से डिपेंड करती है। तो आपको पता है कि इसकी चौड़ाई की अगर बात करें तो यहां से लेकर के यहां तक की जो चौड़ाई है ये है सेंट्रल मैक्सिमा की चौड़ाई, ठीक है, सेंट्रल मैक्सिमा की ये विड्थ है। और आप देखें तो सेंट्रल मैक्सिमा की जो विड्थ है वो कहाँ है, ये दोनों जो आपके दोनों तरफ जो फर्स्ट मिनिमा है उन दोनों फर्स्ट मिनिमा के बीच में जो डिस्टेंस आ रही है वही है आपके सेंट्रल मैक्सिमा की विड्थ। तो यहां से अगर हम देखें, यहां से ये है आपका सेंट्रल पॉइंट, इसको बोलते हैं ओ। यहां से अगर हम इस वाले मिनिमा की पोजीशन के लिए इक्वेशन लिखें तो आपको पता है कि मिनिमा के लिए सिंगल स्लिट में जो कंडीशन होता है वो होता है E sine theta equal to M lambda, है ना। डिफ्रैक्शन में आपको पता है कि जो पाथ डिफरेंस होता है वो एम लैम्डा के इक्वल यूज होता है मिनिमा के के लिए, जबकि इंटरफेरेंस में यही वाला टर्म एम लैम्डा या एन लैम्डा आपके मैक्सिमा के लिए यूज करते थे। तो मिनिमा और मैक्सिमा का जो आप जनरल केस लिखते हैं ना, एम लैम्डा या two M plus one lambda by two, ये जिस भी तरीके से आपने इंटरफेरेंस में यूज किया था डिफ्रैक्शन में उसी का उल्टा होता है, ठीक है। तो ये मिनिमा का केस है, ये क्या है, मिनिमा का केस है। तो हम यहां पर क्या कर रहे हैं, पहला जो मिनिमा है उसका हम यहां से एंगुलर पोजीशन निकाल रहे हैं। एंगुलर पोजीशन निकालने के बाद ये एंगुलर विड्थ मतलब हाफ विड्थ आ जाएगी और पूरी विड्थ निकालने के लिए हम उसी का दो गुना कर देंगे। एक्चुअल में हम ये थीटा निकाल रहे हैं, ठीक है। तो यहां से देखिए E sine theta equal to M lambda, first minima की बात हो रही है, एम की वैल्यू वन रखेंगे तो आपको मिलेगा E sine theta is equal to कितना, लैम्डा। एम की वैल्यू वन रखेंगे फर्स्ट मिनिमा के लिए, है ना, क्योंकि फर्स्ट मिनिमा के बीच में ही आपका सेंट्रल मैक्सिमा पड़ता है। और यहां से आप निकालेंगे sine theta is equal to कितना, लैम्डा अपान ई के, और यही जो साइन थीटा है ये अप्रोक्सीमेटली थीटा के इक्वल होती है क्योंकि ये वैल्यू बहुत छोटी आती है। तो आप कह सकते हैं कि ये थीटा इज इक्वल टू कितना, लैम्डा अपान ई के। यानी इस वाले पॉइंट से जो आपका ये वाला फर्स्ट मिनिमा पहुंच रहा है, ये सेंट्रल पॉइंट से फर्स्ट मिनिमा की जो एंगुलर पोजीशन है, जो कोणीय स्थिति है, वो है लैम्डा अपान ई।
तो जितना इधर आपका फर्स्ट मिनिमा पड़ रहा है उधर उतना ही इधर वाला भी फर्स्ट मिनिमा आपका पड़ेगा, ये भी एंगुलर पोजीशन थीटा हो जाएगा। तो इसका मतलब अगर हम सेंट्रल मैक्सिमा की टोटल विड्थ निकालें तो ये थीटा वाली जो वैल्यू आई है वो और ये थीटा वाली जो वैल्यू आई है वो दोनों जोड़ दें तो ये टोटल एंगुलर विड्थ आ जाएगा सेंट्रल मैक्सिमा का। तो यानी इसका दो गुना करना पड़ेगा। तो विड्थ को अगर बीटा से रिप्रेजेंट करें तो beta equal to two times of theta is equal to two lambda upon E. आप इसको एज अ फार्मूला याद भी रखेंगे, हमने Supplementary lecture में इसके बारे में काफी डिटेल में बात करी है। बस यहाँ पर हमारा ओरिएंटेशन है क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए, बहुत ज़्यादा हम थियरी में नहीं जा सकते हैं, एक लिमिटेड दायरे में हम यहाँ पर एक्सप्लेन कर सकते हैं, है ना। आपको डिटेल में देखना है तो आपको Supplementary lecture देखना होगा। तो यहाँ से आप साफ साफ देखिए कि जो आपका सेंट्रल मैक्सिमा होता है इसकी हमने ये एंगुलर विड्थ निकाली है। आप चाहे तो इसकी लीनियर विड्थ भी निकाल सकते हैं, कोण बराबर चाप बटे त्रिज्या का फार्मूला यूज करके। ये पूरा कोण आपको पता है टू थीटा, और चाप मतलब क्या, यहाँ से लेकर के यहाँ तक की टोटल लंबाई। अगर सेंटर से एक तरफ की लंबाई को एक्स बोल रहे हैं तो ये भी एक्स हो जाएगा, तो ये पूरा मिला करके टू एक्स हो जाएगा। तो टू थीटा बराबर टू एक्स, कोण बराबर चाप और बटे में त्रिज्या, त्रिज्या मतलब यहाँ से यहाँ तक की दूरी जिसको हम कैपिटल डी बोलते हैं, इसको हम कैपिटल डी बोलते हैं, तो यहाँ से ये आ जाएगा। तो two theta equal to two x upon D, यानी आप यहाँ से कह सकते हैं टू एक्स इक्वल टू क्या, टू थीटा इंटू में डी। यानी अगर आप केंद्रीय उच्चिष्ट की, सेंट्रल मैक्सिमा की एंगुलर विड्थ, लीनियर विड्थ निकालना चाहते हैं तो आपको एंगुलर विड्थ में डी से मल्टीप्लाई करना होगा, है ना, डी से मल्टीप्लाई करना होगा। बाकी आपको पता है यहाँ पर लेंस यूज किया जाता है, है ना, फ्राउनहोफर Diffraction में, सिंगल स्लिट के फ्राउनहोफर Diffraction में यहाँ लेंस यूज करते हैं, और ये लेंस इस स्लिट के बहुत ही नजदीक होता है और ये फोकस होकर के यहाँ पर पैटर्न बनाता है, तो हम डी को एफ के बराबर भी कहते हैं, तो ये हो जाएगा आपका टू थीटा इंटू में एफ, ये भी आप लिखते हैं, ठीक है ना। तो फिलहाल आप चाहे एंगुलर विड्थ की बात करिए, आप चाहे लीनियर विड्थ की बात करिए, टू थी टू लैम्डा अपान ई की जब हम यहाँ पर देख रहे हैं टर्म को, तो इससे साफ साफ पता चल रहा है कि जो सेंट्रल मैक्सिमा है उसकी जो विड्थ होती है वो लैम्डा के डायरेक्टली क्या होती है, प्रोपोर्शनल, है ना, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, और जो स्लिट की विड्थ है उसके इनवर्सली प्रोपोर्शनल। तो आप इसको एज अ फार्मूला याद भी रखेंगे। बाकी इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है ना। केंद्रीय उच्चिष्ट की जो चौड़ाई है वो प्रकाश के तरंगदैर्ध्य के अनुक्रमानुपाती होता है, ठीक। ये है आपका पीजीटी 2016 का क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर टू। क्वेश्चन नंबर टू में करें व्हाट डज Diffraction इंडिकेट, जो विवर्तन है वो क्या प्रदर्शित करता है, लाइट के पार्टिकल नेचर को या वेव नेचर को या both particle and wave nature को या नन ऑफ एबव। आपको पता है कि वेव नेचर को शो करने वाली ये तीन फिनोमेना है, आप इसको याद रखें। ये तीन फिनोमेना जो बहुत ही पॉपुलर हैं, दैट इज इंटरफेरेंस यानी कि यानी कि व्यतिकरण, दूसरा आपका है Diffraction Diffraction यानी कि विवर्तन, और तीसरा आप याद रखें क्या, पोलराइजेशन यानी कि ध्रुवण। तो ये तीन वो घटनाएँ हैं जो लाइट के वेव नेचर को कंफर्म करती हैं। इससे हम कह सकते हैं कि लाइट के पास वेव नेचर होता है, क्योंकि लाइट में इंटरफेरेंस भी होता है, Diffraction भी होता है और पोलराइजेशन भी होता है। ठीक है, तो कोई भी चीज अगर वेव है, उसके पास वेव नेचर है, तो वो इन तीन फिनोमेना को शो करेगा। लेकिन एक इंपॉर्टेंट कंडीशन आपको याद रखना है कि पोलराइजेशन केवल वही वाली वेव शो करती हैं जो नेचर में कैसी होती हैं, ट्रांसवर्स। केवल और केवल ट्रांसवर्स नेचर की जो वेव होती है वही पोलराइजेशन शो करती हैं। बाकी इंटरफेरेंस और Diffraction के लिए ऐसी कोई कंडीशन नहीं है। और पार्टिकल नेचर की बात करें, लाइट का जो पार्टिकल नेचर होता है उसके कंफर्मेशन के लिए हमारे पास कौन-कौन से एक्सपेरिमेंट है या फिनोमेना है, तो हमारे पास इसके लिए दो फिनोमेना है। दो फिनोमेना आप याद रखें कम से कम, जैसे कि एक कॉम्पटन इफेक्ट है, कॉम्पटन इफेक्ट, इसके अलावा एक आपने जो पढ़ा है मॉडर्न फिजिक्स में, that is photo electric effect. Photo electric effect यानी प्रकाश वैद्युत प्रभाव। ठीक है, तो ये जो घटनाएँ हैं ये प्रकाश के कण प्रकृति को कंफर्म करती हैं या उसके सिद्धांत को के अनुसार इसको एक्सप्लेन कर सकते हैं। और ये तीन घटनाएँ जो है वो लाइट के वेव नेचर या तरंग प्रकृति के आधार पर एक्सप्लेन किए जा सकते हैं। ठीक है, तो Diffraction आपका जो है वो इसी कैटेगरी में आता है, वेव नेचर के कंफर्मेशन के लिए है, यानी ऑप्शन नंबर बी जो है वो करेक्ट हो जाएगा। एक और इंपॉर्टेंट बात यहां पर याद रखें कि ठीक है, ये वेव, वेव नेचर को शो करने के लिए है, लेकिन पोलराइजेशन की जो घटना है वो सिर्फ और सिर्फ ट्रांसवर्स वेव जो होती हैं उनके अंदर होता है, लॉन्गिट्यूडनल वेव के अंदर ये वाली घटना नहीं होती। ठीक है, इन दोनों में ऐसी कोई कंडीशन नहीं है, सिर्फ अगर वो वेव है तो ये भी घटना होगी और ये भी घटना होगी, उसमें ट्रांसवर्स या लॉन्गिट्यूडनल या मैकेनिकल इलेक्ट्रोमैग्नेटिक होने से कोई मतलब नहीं। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो इसका आंसर हो गया वेव नेचर, Diffraction से वेव नेचर कंफर्म होता है। क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए, A slit of width A is illuminated by white light, the first minimum for red light, जिसका वेवलेंथ है 6500 angstrom, is obtained at 30 degree, the value of small a is। ठीक है, यानी कि एक स्लिट है और इसको व्हाइट लाइट से इल्यूमिनेट किया जाता है। व्हाइट लाइट से इल्यूमिनेट करने के बाद आपको जो यहाँ पर फर्स्ट मैक्सिमा दिखता है वो कहाँ दिखता है, सॉरी फर्स्ट जो मिनिमा दिखता है वो कहाँ दिखता है, यहाँ से कितनी, आ, किस कितने एंगल पर, तो ये है आपका फर्स्ट मिनिमा, तो ये आपको दिखता है 30 डिग्री एंगल पर, यही करें 30 डिग्री एंगल पर ये दिखता है। तो आपको बताना है कि स्लिट की जो विड्थ है जिसको स्मॉल ए नाम दिया गया है इसकी वैल्यू कितनी होगी। तो आपको याद रखना है सिंगल स्लिट के Diffraction के केस में जो मिनिमा का केस आता है उसका फार्मूला अभी अभी हमने पहले क्वेश्चन में किया था, E sine theta is equal to M lambda आप कह सकते हैं।
E sine theta equal to M lambda, ये सिंगल स्लिट के डिफ्रैक्शन में मिनिमा की कंडीशन है, ठीक है, मिनिमा की कंडीशन है। तो यहाँ से आप देखिए क्वेश्चन में आपको करें कि ये जो पहली मिनिमा है वो इस सेंट्रल पॉइंट से कितने एंगल पर मिलती है, 30 डिग्री पर। तो थीटा की वैल्यू 30 डिग्री। जो लाइट यूज किया गया है उस लाइट का वेवलेंथ कितना है, 6500 एंगस्ट्राम। और जो स्लिट की विड्थ है उसको यहाँ पर नाम दिया गया है स्मॉल ए, तो हम यहाँ स्मॉल ए लिखेंगे। उसके बाद sine 30 degree is equal to M की वैल्यू जो है, एम मतलब क्या, ये ऑर्डर ऑफ मिनिमा है, मतलब फर्स्ट मिनिमा की बात हो रही तो एम की वैल्यू वन, सेकंड मिनिमा की बात होगी तो एम की वैल्यू टू, थर्ड मिनिमा की बात होगी तो एम की वैल्यू थ्री। तो यहाँ पर फर्स्ट मिनिमा की बात हो रही तो एम की वैल्यू वन रखेंगे ऑर्डर, और लैम्डा है सिक्स फाइव जीरो जीरो एंगस्ट्राम है, इसको टेन पावर माइनस टेन से मल्टीप्लाई करिए। अब ये पूरा आंसर मीटर में हो गया, ठीक है ना, ये पूरा किसमें हो गया, मीटर में हो गया, यानी यहाँ से अब जो आंसर आएगा वो मीटर में आएगा, ठीक है। सॉल्व कर लीजिए इसको, साइन थर्टी की value one by two is equal to यहाँ पर सिक्स फाइव जीरो जीरो और ये टेन पावर माइनस टेन और ये टू आपका इधर जाके मल्टीप्लाई करेगा तो ए इक्वल टू हो गया two into five zero, two into six twelve और एक थर्टीन, और इसके अलावा दो और जीरोज और टेन के पावर माइनस टेन और क्या मीटर, ठीक है। तो ये आपका हो गया कितना, वन थ्री इंटू ये थ्री और ये minus ten minus seven metre. सारे ऑप्शन आपको सेंटीमीटर या मिलीमीटर या एंगस्ट्राम या माइक्रॉन में दिए हुए हैं, तो इसका मतलब कि हमें उसी हिसाब से चेंज करना होगा। और ये वन थ्री दिया हुआ है तो इससे पता चल गया यही आंसर आएगा। आप इसको चाहे तो कन्वर्ट करके कंफर्म भी कर सकते हैं। ये one three into ten power minus seven है, इस टेन पावर माइनस सेवन में से टेन पावर माइनस वन को इस इधर ले आइए तो ये बन जाएगा वन पॉइंट थ्री और बचेगा ten power minus six metre, और ten power minus six metre को ही माइक्रोमीटर या माइक्रॉन बोलते हैं, तो one point six, one point three micrometre या इसी को हम माइक्रॉन बोलते हैं। तो इसका मतलब आंसर, आंसर जो होगा इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है। तो स्लिट की जो चौड़ाई है वो हो जाएगी 1.3 माइक्रॉन या माइक्रोमीटर, ठीक। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, question number four. Question number four में कह रहे हैं कि diffraction pattern is obtained using a beam of red light, what happens to the diffraction bands if red is replaced by blue light. यानी कि डिफ्रैक्शन पैटर्न पहले रेड लाइट को यूज करके प्राप्त किया जा रहा था, अगर रेड लाइट को यूज करके ब्लू लाइट यूज कर लें तो फिर उस डिफ्रैक्शन पैटर्न पर क्या प्रभाव पड़ेगा, डिफ्रैक्शन बैंड पर क्या प्रभाव पड़ेगा। तो कह रहे हैं कि remains the same, become narrower and condensed, become broader and, uh, further apart और बिकम इनविजिबल, ठीक है। देखिए आपको पता है सिंगल स्लिट के केस में आप कहते हैं कि E sine theta is equal to N lambda, M lambda या एन लैम्डा। ये आपने देखा था सिंगल स्लिट का जो डिफ्रैक्शन पैटर्न होता है उसकी मिनिमा के लिए ये कंडीशन होता है, यानी कि, यानी कि जो आपका मिनिमा होगा वो सेंट्रल पॉइंट से, सेंट्रल पॉइंट से ये कितने एंगल पर होगा ये बताने के लिए हमारे पास ये थीटा है।
अब देखिए अगर आपका पहला जो मिनिमा, अगर पहले मिनिमा की बात करें तो पहला मिनिमा अगर ज्यादा एंगल पर मिलेगा, इसका मतलब कि आपका जो सेंट्रल मैक्सिमा है उसकी चौड़ाई काफी ज्यादा है। अगर आपका सेंट्रल मैक्सिमा जो है उसकी चौड़ाई कम हो जाएगी तो ये थीटा की वैल्यू भी कम हो जाएगी। अगर इसकी चौड़ाई ज्यादा हो जाएगी तो पहला जो मिनिमा आपको यहाँ मिल रहा है वो शायद यहाँ पर मिले। जैसे मान लीजिए कि आपका ये जो सेंट्रल मैक्सिमा है वो ऐसा ना होकर के अगर ये ऐसा होता तब तो आपको ये यहाँ पर पहला मिनिमा मिलता और तब आपका जो एंगल निकल के आता ये एंगल की वैल्यू हो जाती, है ना। इसका मतलब ये कि आपका जो फ्रिंज, अ, Diffraction बैंड है, जो आपका Diffraction बैंड है, जो विवर्तन बैंड बन रहा है, अलग-अलग बैंड यहाँ पर बन रहे हैं, अ, ब्राइट और डार्क वाले, तो वो जो बैंड की चौड़ाई है वो या, अ, सेंट्रल पॉइंट से जो उसका डिस्टेंस है वो थीटा के ऊपर डिपेंड कर रहा है। थीटा जितनी ज्यादा होगी यानी उसकी चौड़ाई उतनी ज्यादा है, उसकी डिस्टेंस उतनी ज्यादा है। तो जब आपने लाइट को यूज किया और आपने रेड लाइट को रिप्लेस किया ब्लू लाइट से, आपको पता है विबग्योर के अकॉर्डिंग क्या होता है, विबग्योर के अकॉर्डिंग क्या होता है आपको पता है इसमें कि जो ये ऑर्डर है, मतलब वायलेट से रेड की तरफ जाने पर जो लैम्डा है यानी वेवलेंथ है वो बढ़ता है। तो आपने रेड को हटाया है ब्लू लाइट से, यानी कि आपने एक तरह से वेवलेंथ को घटाया है। तो आपने अगर वेवलेंथ को घटाया है तो वेवलेंथ अगर घटेगा तो ये पूरा टर्म भी घटेगा, अगर ये घटा तो ये पूरा टर्म भी घटा, है ना। अगर लैम्डा आपने घटाया यहाँ पर लाइट को रिप्लेस करके, तो लैम्डा घटाने का मतलब साइन थीटा घट गया, और साइन थीटा घटने का मतलब थीटा घट गया, और थीटा घटने का मतलब कि आपका जो मिनिमा दूर मिलना चाहिए था वो नज़दीक मिल रहा है, यानी कि जो बैंड है वो पतला हो चुका है, कंडेंस हो चुका है, एक दूसरे से नज़दीक आ चुका है, है ना। तो जब आप रेड लाइट को रिप्लेस कर रहे हैं ब्लू लाइट से, ठीक है, रेड लाइट को आप रिप्लेस कर रहे हैं ब्लू लाइट से, इसका मतलब आप वेवलेंथ को डिक्रीज कर रहे हैं, और वेवलेंथ डिक्रीज करने का मतलब Diffraction पैटर्न में साइन थीटा की वैल्यू घट रही है, यानी थीटा की वैल्यू घट रही है, यानी कि जो बैंड्स हैं वो नजदीक आ रहे हैं, कंडेंस हो रहे हैं। तो इसका ऑप्शन नंबर बी जो है वो करेक्ट हो जाएगा, बिकम नैरोअर एंड कंडेंस्ड। जो बैंड बन रहे थे Diffraction बैंड, वो क्या हो जाएँगे, संकीर्ण हो जाएँगे और एक दूसरे के नजदीक आ जाएँगे, ठीक है ना। कम थीटा मतलब पास पास, ज्यादा थीटा मतलब दूर दूर, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फाइव। क्वेश्चन नंबर फाइव में देखिए क्या कह रहे हैं, the minimum number of lines in a grating which will just resolve in the second order the lines whose wavelengths are 5890 angstrom and 5896 angstrom respectively will be. यानी कि आपको उस ग्रेटिंग के अंदर मिनिमम नंबर ऑफ लाइंस बतानी है जो कि 5890 एंगस्ट्राम और 5896 एंगस्ट्राम की सेकेंड ऑर्डर के फ्रिंज को अच्छे से रिजॉल्व कर ले, अच्छे से विभेदित करके उसको क्लियरली देख सके, है ना। तो उस ग्रेटिंग के अंदर मिनिमम नंबर ऑफ लाइंस निकालने के लिए सबसे पहले आप देखिए ग्रेटिंग के रिजॉल्विंग पावर या विभेदन क्षमता का जो फार्मूला है, जो कि जनरल फार्मूला होता है लैम्डा अपान में डी लैम्डा, और ग्रेटिंग के लिए होता है स्मॉल एन इंटू में कैपिटल एन, ठीक है। लैम्डा अपान डी लैम्डा क्या है, किसी भी ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट के रिजॉल्विंग पावर का जनरल फार्मूला। बाकी ग्रेटिंग के केस में, माइक्रोस्कोप के केस में, टेलीस्कोप के केस में, प्रिज्म के केस में, सबके केस में इस साइड वाली जो वैल्यू है वो बदलती रहेगी, लेकिन ये जनरल फार्मूला है जो कि हर एक ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट के लिए अप्लीकेबल है, ठीक है।
तो हमने प्रिज्म के बारे में, टेलीस्कोप और माइक्रोस्कोप के रिजॉल्विंग पावर के बारे में, लिमिट ऑफ रेजोल्यूशन के बारे में ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट वाले लेक्चर में काफ़ी डिटेल में बात करी थी, तो उनको यहाँ कवर नहीं कर रहे हैं। यहाँ सिर्फ और सिर्फ हम जो ग्रेटिंग है उसके रिजॉल्विंग पावर के ऊपर डिस्कस करेंगे, उसके डिस्पर्सिव पावर को यहाँ पर डिस्कस करेंगे, ठीक है। और देखिए ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट में इसके ऊपर हमने एक न्यूमेरिकल किया था, उसमें एक छोटी सी मिस्टेक हो गई है, उसको आप थोड़ा ध्यान रखिएगा। तो उसमें हमने आपसे कहा है कि I think शायद कि लैम्डा की जगह पर स्मॉल वाली वैल्यू रखनी है, जो लैम्डा वन और लैम्डा टू की दो वैल्यूज दी हुई है, इसमें से स्मॉल वाली वैल्यू को यहाँ पर रखना है, जो कि गलत है। एक्चुअल में लैम्डा जो है वो मीन वेवलेंथ होता है। लैम्डा का मतलब होता है lambda one plus lambda two upon में टू। ये मीन वेवलेंथ, जो भी आपको दो वेवलेंथ दिया हुआ है उनका मीन वेवलेंथ आपको यहाँ पर यूज करना होता है। तो इस चीज को आप वहां पर करेक्ट कर लीजिएगा। और आंसर तो वैसे भी मिल जाता है, लेकिन आपको सही चीज जानना जरूरी है, और मुझसे वहां पर गलती हुई है तो वो मैं चीज यहाँ पर आपको पॉइंट आउट करा रहा हूँ। तो lambda equal to lambda one plus lambda two upon two, और डी, ये जो डी लैम्डा होता है इसका मतलब होता है लैम्डा वन और लैम्डा टू का पॉजिटिव डिफरेंस, ठीक है। ये पॉजिटिव डिफरेंस होता है और ये दोनों का एवरेज होता है। और एन मतलब यहां पर ऑर्डर होता है, एन का मतलब ऑर्डर ऑफ फ्रिंज या ऑर्डर ऑफ स्पेक्ट्रम, और कैपिटल एन का मतलब यही है number of lines, total number of lines in grating. Grating के अंदर टोटल कितनी लाइनें बनी हुई हैं ये एन है, यही हमें यहां पर पता करना है। तो यहां पर वैल्यू रखेंगे, लैम्डा की वैल्यू, लैम्डा मतलब दोनों का एवरेज 5890 और 5896 का एवरेज हो जाएगा 5893, ठीक है, इसका एवरेज। और अपान में ध्यान रखना है कि एंगस्ट्राम में है ये और ये भी एंगस्ट्राम में है, तो यूनिट से यूनिट कैंसिल हो जाएगा और ये डिफरेंस कितना हो जाएगा दोनों का, यहाँ पर 6 आ जाएगा। और ऑर्डर ऑफ स्पेक्ट्रम क्वेश्चन के अकॉर्डिंग सेकंड ऑर्डर की बात हो रही है, 2 रखेंगे, और ये number of lines in grating, 2 को इधर ले आइएगा, डिवाइड करके एन की वैल्यू मिल जाएगी 5893 अपान सिक्स इंटू टू यानी कि 12, 12 से इसको डिवाइड करिए, ये आ जाएगा आपका 491.08, यानी कि 491 टोटल लाइंस हो जाएंगी उस ग्रेटिंग के अंदर जो इन दोनों वेवलेंथ के सेकेंड ऑर्डर के स्पेक्ट्रम को अच्छे से रिजॉल्व कर सकता है, क्लियरली देख सकता है। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। और ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी है, ये क्वेश्चन भी है कि ये पीजीटी 2009 और जीआईसी 2021 दोनों में पूछा जा चुका है। देखिए इसके ऊपर ये जो फार्मूला है ना, इसके ऊपर बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जा चुके हैं, तो इसलिए आपको ग्रेटिंग के रिजॉल्विंग पावर का ये फार्मूला याद रखना है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर 6 में कह रहे हैं कि radio waves are readily diffracted around buildings whereas light waves are negligibly diffracted around buildings. This is because radio waves are plane polarized, are nearly monochromatic, have much larger wavelength than light wave, have much shorter wavelength than light wave. यानी कि कह रहे हैं कि जब रेडियो वेव किसी बिल्डिंग के किनारे से गुजरती है तो वो बड़े आसानी से वो डिफ्रैक्ट हो जाती है, विवर्तित हो जाती है, जबकि जो नॉर्मल लाइट है या विजिबल लाइट है वो उतने अच्छे से डिफ्रैक्ट नहीं होती है। इसका कारण बताइए, ठीक है। तो इसका कारण तो आप इसके डिफिनीशन में ही आपने देखा होगा कि Diffraction क्या होता है और Diffraction होने के लिए क्या इंपॉर्टेंट कंडीशन होनी चाहिए। तो आपने देखा है कि Diffraction होने के लिए जो इंपॉर्टेंट कंडीशन है वो ये कि जो साइज ऑफ अपर्चर या साइज ऑफ ऑब्स्टिकल होता है, है ना, साइज ऑफ अपर्चर या साइज ऑफ ऑब्स्टिकल जो होता है, जो अवरोध होता है, उसका साइज और जो लाइट की आप बात कर रहे हैं, जो जिस वेव की बात कर रहे हैं, उस वेव की वेवलेंथ का ऑर्डर लगभग सेम होना चाहिए या इक्विवेलेंट होना चाहिए, तब जाकर के अच्छे से Diffraction होता है, अदरवाइज अच्छे से Diffraction नहीं हो पाता, जिसको कहते हैं नहीं हो रहा है। जैसे हमने आपको बताया था कि साउंड का Diffraction नॉर्मली देखने को मिलता है, साउंड बड़े आसानी से जाकर के किसी भी ऑब्स्टिकल या अपर्चर के किनारे मुड़ जा रहा है, जबकि लाइट के Diffraction को समझने के लिए हमें खास अरेंजमेंट करना होता है। दो ब्लेड हम लेते हैं, उस दो ब्लेड के बीच में एक बहुत छोटी सी गैपिंग, एक पतला सा स्लिट बनाते हैं, उसमें से देखने पर हमें लाइट का, विजिबल लाइट का Diffraction पैटर्न देखने को मिलता है। तो इसका कारण क्या है? इसका कारण यही है कि जो साउंड वेव है उसका जो वेवलेंथ होता है वो मीटर के ऑर्डर का होता है, और हमारे आसपास के जो खिड़की दरवाजे हैं, जो बिल्डिंग के कॉर्नर्स हैं, ये जितने भी आपको अपर्चर या ऑब्स्टिकल, ऑब्स्टिकल दिख रहे हैं, इनका भी ऑर्डर मीटर के रेंज का है। तो दोनों सेम हो गए, यानी अपर्चर का साइज और साउंड वेव के वेवलेंथ का ऑर्डर दोनों सेम हो गया, इसलिए Diffraction देखने को मिलता है। जबकि लाइट का जो आपका वेवलेंथ होता है वो बहुत ही कम होता है, एंगस्ट्राम के ऑर्डर में आप लिखते हैं ten power minus ten metre के ऑर्डर का लिखते हैं, तो इतने छोटी साइज के वेवलेंथ की वजह से आपको बड़े अपर्चर या ऑब्स्टिकल में लाइट का Diffraction देखने को नहीं मिलता है। तो आपको लाइट का Diffraction देखने के लिए लाइट के वेवलेंथ के रेंज का ऑब्स्टिकल या अपर्चर लेना होगा, तब जाकर के आपको उसका Diffraction देखने को मिलेगा। तो बिल्कुल सेम कारण यहां पर भी है कि यहां पर दोनों के दोनों वेव, मतलब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव ही है, एक है आपका रेडियो वेव, दूसरा है आपका लाइट वेव। लाइट मतलब विजिबल लाइट है। तो आपको हमने बताया था जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव का पूरा स्पेक्ट्रम होता है, उसका नाम याद करने का तरीका याद है आपको क्या था? गाय यूवी इन माई रेडियो, ऐसे ना, गाय यूवी इन माई रेडियो मतलब कि gamma ray, ultraviolet, V for visible, in मतलब इंफ्रारेड, माई मतलब माइक्रोवेव और उसके बाद radio wave. Gamma ray, ultraviolet wave मतलब gamma ray, ultraviolet ray, visible ray, visible का मतलब पूरा विबग्योर हो गया हमारा, व्हाइट लाइट जिसको बोलते हैं, उसके बाद इंफ्रारेड, उसके बाद माइक्रोवेव, उसके बाद रेडियो वेव। ये हमने आपको इसका स्टेटमेंट बताया था इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव वाले लेक्चर में। इलेक्ट्रिसिटी एंड मैग्नेटिज्म पढ़ेंगे तो हम इसको फिर से बात करेंगे वहां पर। तो ये जो पूरा हमारे पास इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव का स्पेक्ट्रम है, ये सीक्वेंस हमने आपको इसलिए कहा था याद करने के लिए क्योंकि ये है वेवलेंथ का इंक्रीजिंग ऑर्डर, यानी ये जो जितना भी आपको ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव दिख रहा है, इसमें रेडियो वेव का जो वेवलेंथ होता है वो सबसे ज्यादा होता है, और आपका जो विजिबल लाइट है या नॉर्मल लाइट है वो आप देखिए यहां पर है, जिसका सीक्वेंस है V I B G Y O R.
वायलेट से लेकर के रेड तक आपका ये स्पेक्ट्रम वेवलेंथ का इंक्रीजिंग ऑर्डर है। उसके बाद इंफ्रारेड आएगा, उसके बाद माइक्रोवेव आएगा, उसके बाद रेडियो वेव आएगा। यानी रेडियो वेव का वेवलेंथ हमारे विजिबल लाइट की वेवलेंथ से बहुत ज्यादा है, इसीलिए रेडियो वेव का जो Diffraction है वो बड़े आसानी से हो जाता है बड़े साइज के अपर्चर या ऑब्स्टेकल के सामने, जबकि विजिबल लाइट का जो वेवलेंथ है वो काफी कम है। तो विजिबल लाइट या अल्ट्रावायलेट या गामा रे का अगर आपको Diffraction कराना है तो अपर्चर या ऑब्स्टेकल का साइज भी इन्हीं के ऑर्डर का होना चाहिए, बहुत ही कम होना चाहिए। तो यही कारण है। तो आप क्या बताएँगे, this is because radio wave क्या है, रेडियो वेव का जो वेवलेंथ है वो विजिबल लाइट की वेवलेंथ से क्या होता है, बहुत ज्यादा होता है, इसलिए बिल्डिंग के किनारे पर उसका आसानी से विवर्तन या Diffraction हो जाता है। तो इसका जो ऑप्शन नंबर सी है वो देखिए कि radio waves have much larger wavelength than the light waves, ये करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, यानी कि ये Diffraction की जो डेफिनेशन है वहीं से इसका आंसर आपको मिल जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, इसमें करेंगे which of the following is incorrect, इनमें से कौन करेक्ट नहीं है। सबसे पहले करेंगे zone plate has many foci, मतलब जो जोन प्लेट होता है जिसको हम, अ, फ्रेस्नल हाफ पीरियड जोन्स आपने जो कॉन्सेप्ट पढ़ा था उसके लिए जो डिवाइस बनाया गया that is called zone plate. तो कह रहे हैं जोन प्लेट के पास बहुत से फोकस होते हैं, ये तो सही है। Zone plate is similar to convex lens, ये भी सही है। Focal length of zone plate depends on wavelength of light used. आप देखिए फोकल लेंथ का फार्मूला जोन प्लेट के लिए क्या होता है, F M is equal to यहां पर होता है R N square upon two M minus one N into lambda. ये फार्मूला है जोन प्लेट के फोकल लेंथ का, है ना। तो जोन प्लेट का जो फोकल लेंथ है वो जो लाइट यूज हो रही है उस लाइट के वेवलेंथ के ऊपर डिपेंड करता है, यही कह रहे थे डिपेंड कर रहा, तो ये भी सही है, ये भी सही है, ये भी सही है और ये भी सही है। तो इसमें करें लास्ट वाले में नन ऑफ these above, इसमें कह रहे थे कौन इसमें से असत्य है, तो इसमें से कोई भी असत्य नहीं है, जिसके हिसाब से ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट हो जाएगा। यानी ये तीनों स्टेटमेंट आप याद कर सकते हैं जोन प्लेट के बारे में कि जोन प्लेट का फोकस, जोन प्लेट के पास कई सारे फोकस होते हैं, जोन प्लेट एक कॉन्वेक्स लेंस की तरह काम करता है, जोन प्लेट का फोकल लेंथ यूज्ड लाइट के वेवलेंथ के ऊपर डिपेंड करता है और कैसे डिपेंड करता है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 8। क्वेश्चन नंबर 8 में कह रहे हैं कि the essential condition for Fraunhofer class of Diffraction is that. Fraunhofer class का जो Diffraction है वो देखने के लिए क्या एक इंपॉर्टेंट या एसेंशियल कंडीशन है। तो हमने आपको बताया Supplementary lecture के अंदर कि दो तरह के Diffraction की हम बात करते हैं, एक होता है आपका फ्रेस्नल क्लास ऑफ Diffraction, दूसरा होता है फ्राउनहोफर क्लास ऑफ Diffraction। फ्रेस्नल वाले में क्या होता है, फ्रेस्नल वाले में जो आपका सोर्स होता है, जो आपका स्क्रीन होता है, इसके बीच की जो डिस्टेंस होती है वो फाइनाइट होती है। लेकिन फ्राउनहोफर क्लास Diffraction में सोर्स और स्क्रीन के बीच की जो इफेक्टिव डिस्टेंस होती है वो इफेक्टिव डिस्टेंस होती है इनफाइनाइट, मतलब रियल में इनफाइनाइट नहीं होता है। इफेक्टिव का मतलब ये कि आप कह सकते हैं सोर्स से स्क्रीन की तरफ जो लाइट जा रही होगी वो पैरेलल लाइट रेज आएंगी, और पैरेलल लाइट रेज का मतलब आप ये मान सकते हैं कि वो इन्फिनिटी से आ रही हैं, और इसीलिए यहाँ पर हम इसके फोकस पर ही, अ, मतलब एक लेंस होता है और उस लेंस के फोकस पर हम सोर्स को रखते हैं ताकि यहाँ से जब ये निकले तो ऐसे पैरेलल होकर के आगे जाए, और पैरेलल होकर के ये आगे जा रहा है, that means आप कह सकते हैं कि अब ये जो लाइट रे है वो इफेक्टिवली इनफाइनाइट से आ रही है। तो इसको हम बोलते हैं फ्राउनहोफर क्लास ऑफ Diffraction. तो फ्राउनहोफर क्लास ऑफ Diffraction में सोर्स और स्क्रीन के बीच का इफेक्टिव डिस्टेंस इनफाइनाइट होता है, और फ्रेस्नेल क्लास ऑफ Diffraction में सोर्स और स्क्रीन के बीच का जो, अ, इफेक्टिव डिस्टेंस होता है वो फाइनाइट होता है, यानी यहां पर लेंस यूज नहीं होता, यहां पर लेंस यूज होता है। और यहां पर अब देखिए, यहां पर अगर ये आपका सोर्स जो है वो स्क्रीन के फाइनाइट डिस्टेंस पर है, तो फाइनाइट डिस्टेंस पर होने पर आपका जो इससे लाइट सोर्स से जो लाइट चलेगा उसका जो वेवफ्रंट बनेगा वो वेवफ्रंट स्फेरिकल हो सकता है। और अगर आपका लाइट सोर्स पॉइंट सोर्स की बजाय लीनियर सोर्स है तो इसका जो आपका ये वेवफ्रंट बनेगा वो सिलेंड्रिकल हो सकता है। कल वाली क्लास में भी आपने देखा था टाइप ऑफ वेवफ्रंट। तो जब फाइनाइट डिस्टेंस की बात होती है और आपका source of light point source या फिर लीनियर सोर्स होगा, तो ऐसे में वेवफ्रंट का जो नेचर होगा वो स्फेरिकल या सिलेंड्रिकल हो सकता है इस क्लास ऑफ Diffraction में। जबकि फ्राउनहोफर क्लास ऑफ Diffraction में चूंकि ये इनफाइनाइट डिस्टेंस से एक तरह से लाइट जा रही है, पैरेलल लाइट जा रही है, पैरेलल लाइट जा रही है, और आपको पता है लाइट रे जो होता है वो वेवफ्रंट के बिल्कुल परपेंडिकुलर होता है, तो इसका जो वेवफ्रंट होगा वो कैसा होगा, प्लेन वेवफ्रंट होगा। ठीक है, तो फ्राउनहोफर क्लास ऑफ Diffraction में लेंस यूज होता है, सोर्स और स्क्रीन के बीच की डिस्टेंस इनफाइनाइट होती है, और इंसिडेंट वेवफ्रंट जो होता है वो प्लेन होता है या प्लेनर होता है। तो ऑप्शन नंबर, ऑप्शन नंबर जो आपका ए है वो करेक्ट हो जाएगा, the incident wavefront must be plane, Fraunhofer class of Diffraction. ठीक है, चलिए अगला देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 9। इसमें करें plane diffraction grating 5 centimetre thick has 5000 lines per centimetre, the resolving power of grating in second order spectrum is. आपको ग्रेटिंग का रिजॉल्विंग पावर बताना है सेकेंड ऑर्डर स्पेक्ट्रम के लिए। तो रिजॉल्विंग पावर का जनरल फार्मूला है लैम्डा अपॉन डी लैम्डा, लेकिन, अ, ग्रेटिंग के लिए यह है स्मॉल एन इंटू में कैपिटल एन के, जहां स्मॉल एन है ऑर्डर ऑफ फ्रिंज या ऑर्डर ऑफ स्पेक्ट्रम। क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ऑर्डर ऑफ स्पेक्ट्रम आपको 2 यूज करना पड़ेगा। और एन का मतलब यहां पर क्या है, एन का मतलब है total number of lines, total number of lines in grating. तो टोटल नंबर ऑफ लाइंस आपको निकालना है। आप बताइए कि अगर आपको हमने ये ग्रेटिंग दे दिया और हमने कहा कि इस ग्रेटिंग की जो पूरी चौड़ाई है वो कितनी है, 5 सेंटीमीटर, और इसके एक सेंटीमीटर लंबाई के अंदर कितनी लाइनें खींची गई हैं? तो एक सेंटीमीटर लंबाई के अंदर टोटल पाँच हज़ार लाइनें हैं। 5000 लाइंस पर सेंटीमीटर, यानी एक सेंटीमीटर में टोटल 5000 लाइनें हैं। तो 5 सेंटीमीटर मोटी ग्रेटिंग के अंदर टोटल कितनी लाइनें बनेंगी? तो total number of lines is equal to width या चौड़ाई ऑफ ग्रेटिंग और पर सेंटीमीटर और सेंटीमीटर में दिया हुआ है, और एक सेंटीमीटर में नंबर ऑफ लाइंस कितनी? 5000। तो टोटल 5 सेंटीमीटर में कितनी हो जाएंगी लाइनें? ये हो जाएंगी 25000 लाइन। तो इस पूरे ग्रेटिंग के अंदर टोटल नंबर ऑफ लाइंस हो गई 25,000, और उसी 25,000 को आप यहाँ पर रख दीजिए, 2 से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो रिजॉल्विंग पावर मिल जाएगा ग्रेटिंग का टू इंटू पच्चीस हज़ार, और ये दोनों मल्टीप्लाई होकर के हो जाएगा 50,000। यानी ग्रेटिंग का जो रिजॉल्विंग पावर है वो कितना हो जाएगा 50,000। ऑप्शन नंबर डी जो है वो करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए तो अगला क्वेश्चन देखिए, काफी आसान है, बस आपको इतना ध्यान रखना, ये कैपिटल एन जो है वो है total number of lines in grating, और आपको जो दिया था वो पर सेंटीमीटर में नंबर ऑफ लाइंस दिया था, और टोटल कितने सेंटीमीटर चौड़ा है ये भी दिया था, तो मल्टीप्लाई करके टोटल लाइंस हमने निकाल करके ऑर्डर से मल्टीप्लाई कर दिया, रिजॉल्विंग पावर आ गया। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 10। इसमें कह रहे हैं कि in the diffraction through single slit first minima of wavelength lambda one and third maxima of wavelength lambda two are coincident then, यानी कि सिंगल स्लिट का जो डिफ्रैक्शन हो रहा है, सिंगल स्लिट के डिफ्रैक्शन पैटर्न में कह रहे हैं कि लैम्डा वन वेवलेंथ जब हम यूज करते हैं तो लैम्डा वन वेवलेंथ का, अ, जो फर्स्ट मिनिमा है, सपोज कि आप जो लाइट यहाँ यूज कर रहे हैं अगर वो लाइट है लैम्डा वन सिंगल स्लिट के केस में, तो इसका जो फर्स्ट मिनिमा बन रहा है जहां भी बन रहा होगा वहीं पर अगर हम लैम्डा टू लाइट वेवलेंथ वाली लाइट यूज करें तो बिल्कुल सेम जगह पर क्या बन रहा है, थर्ड मैक्सिमा। इस वाली लाइट का जो थर्ड मैक्सिमा है वो बिल्कुल एग्जैक्ट सेम पोजीशन पर बन रहा है। इसका मतलब ये कि सेंट्रल पॉइंट से, सेंट्रल पॉइंट से इस वाले वेवलेंथ के केस में फर्स्ट मिनिमा की पोजीशन और सेंट्रल पॉइंट से इस वाले केस में थर्ड मैक्सिमा की पोजीशन दोनों सेम है, दोनों एक ही जगह पर बनती हैं। तो यानी दोनों का जो हम सेंट्रल पॉइंट से पोजीशन निकालेंगे उसको आपस में इक्विवेलेंट करेंगे तो हमें एक कंडीशन यहाँ पर मिल जाएगा। तो लैम्डा वन लाइट जब हम यूज कर रहे थे तो हमें मिनिमा वाला कंडीशन यूज करना है, तो मिनिमा का कंडीशन है E sine theta is equal to M lambda one, और फर्स्ट मिनिमा की बात हो रही है तो एम की वैल्यू वन रखिएगा, तो E sine theta is equal to ये कितना हो जाएगा वन इंटू लैम्डा वन, यानी कि लैम्डा वन इक्वेशन नंबर वन। अब इसी तरह से जब लैम्डा टू लाइट यूज किया गया, ये वाली लाइट यूज की गई, तो ये वाली लाइट यूज करने के बाद सेम पोजीशन पर सेम जगह पर इसका बना है थर्ड मैक्सिमा, तो इस वाले केस में मैक्सिमा वाला इक्वेशन यूज करना होगा। मैक्सिमा का कंडीशन होता है E sine theta is equal to two M plus one lambda by two, ये मैक्सिमा का कंडीशन है डिफ्रैक्शन के केस में, और ये मिनिमा का कंडीशन।
तो इस मैक्सिमा वाले केस में जो लाइट यूज किया गया है ये लाइट है लैम्डा टू, तो यहाँ पर लिखना होगा लैम्डा टू। और कौन से मैक्सिमा की बात हो रही है, थर्ड मैक्सिमा, तो यानी एम की जगह पर थ्री रखेंगे तो ये हो जाएगा three into two six plus one seven by two, तो seven by two lambda two, ये है ई साइन थीटा। ठीक है, और दोनों एक ही जगह पर मिल रहे हैं, दोनों क्वांसाइड कर रहे हैं, दोनों संपाती हैं, यानी इसी एक ही पोजीशन पर ये भी बन रहा है और ये भी बन रहा है, तो यानी यहाँ से जो पोजीशन है दोनों का वो सेम है, तो आपस में दोनों को, और यहाँ से भी आप देख सकते हैं दोनों ई साइन थीटा की वैल्यू है, इक्विवेलेंट है। तो M lambda one, sorry M नहीं, one lambda one is equal to seven by two lambda two, यानी कि lambda one is equal to ये हो जाएगा three point five lambda two के। ठीक है, तो ये कंडीशन बन जाएगी, तो lambda one equal to three point five lambda two, option number C जो है वो करेक्ट हो जाएगा। बस आपको इतना ध्यान रखना है कि ये जो इक्वेशन हमने दोनों लिखा हुआ है ये मिनिमा की कंडीशन है डिफ्रैक्शन के केस में। आपको थोड़ा भ्रम हो सकता है अगर आपके दिमाग में इंटरफेरेंस चल रहा है, क्योंकि इंटरफेरेंस में मैक्सिमा के लिए एन लैम्डा टाइप का लिखते थे और मिनिमा के लिए two M plus one lambda by two type का लिखते थे। यहां वो चीज उल्टा है, यहां पर डिफ्रैक्शन में ये, अ, एम लैम्डा वाला जो केस है वो मिनिमा का है और two M plus one lambda by, uh, lambda by two वाला जो केस है ये मैक्सिमा का है, बिल्कुल इंटरफेरेंस से उल्टा। ठीक है, चलिए अगला सवाल देखिए। क्वेश्चन नंबर इलेवन में कह रहे हैं कि in a plane transmission grating the angle of diffraction for second order maxima for the wavelength five into ten power minus five centimetre is thirty degree, the number of lines in one centimetre of grating surface will be. ठीक है, सबसे पहले जो जो वैल्यूज गिवन है उसको हमें लिखना चाहिए। इसमें कह रहे हैं कि in a plane transmission, uh, transmission grating the angle of diffraction for second order maxima, second order maxima मतलब ऑर्डर जो है वो ऑर्डर है सेकंड, मैक्सिमा की बात चल रही है। फॉर द वेवलेंथ जो लाइट यूज किया गया वो लाइट है five into ten power minus five centimetre, इसका वेवलेंथ है। ठीक है, और जो यूज जो ये आपको सेकेंड ऑर्डर मैक्सिमा मिल रहा है वो कितने एंगल पर मिल रहा है, वो थर्टी डिग्री पर मिल रहा है। आपको बताना है number of lines in one centimetre, एक सेंटीमीटर में कितनी लाइनें बनेंगी आपको ये बताना। और एक सेंटीमीटर में जो लाइनें बनती हैं उसके लिए हमारे पास सिंबल है एन डैश। अगर आपने Supplementary lecture देखा होगा तो आपको पता चला होगा एन अलग चीज़ है और एन डैश अलग चीज़ है। जो हम रिजॉल्विंग पावर में एन यूज कर रहे थे वो था total number of lines in grating, और जो हम एन डैश यूज करते हैं, एन डैश के लिए फार्मूला है हमारे पास कि E plus D is equal to one upon N dash. इस एन डैश का मतलब होता है number of lines in one centimetre. N dash का मतलब है number of lines in one centimetre.
Number of lines in one centimetre. और ये जो E plus D equal to one upon N dash है, इसका एक पर्टिकुलर नाम है, इसको हम बोलते हैं ग्रेटिंग एलिमेंट, ग्रेटिंग एलिमेंट, ठीक है ना। ग्रेटिंग एलिमेंट का मतलब क्या, किसी भी ग्रेटिंग में दो कंसेक्यूटिव या दो लगातार लाइंस के बीच का ये सेपरेट, देखिए एन डैश मतलब क्या, एक सेंटीमीटर में नंबर ऑफ लाइंस, तो वन अपान एन डैश यानी कि ई प्लस डी किसकी वैल्यू बताएगा, ये बताएगा दो लाइनों के बीच का सेपरेशन, जिसको हम ग्रेटिंग एलिमेंट बोलते हैं या ग्रेटिंग कांस्टेंट बोलते हैं, ग्रेटिंग अंतराल हिंदी में इसका नाम है। तो आप इसको भी याद रखें, ये भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फार्मूला है, इसके ऊपर भी ढेर सारे सवाल सॉल्व किए जाते हैं। तो E plus D equal to one upon N dash में जो एन डैश है वो है number of lines in one centimetre, हमें यानी कि एन डैश पता करना है, या ये कह लीजिए हमें ई प्लस डी पता करना है। एन डैश मतलब क्या, ये, अ, एक सेंटीमीटर में, अ, नंबर ऑफ लाइंस, और ये किसके वन अपान एन डैश करेंगे तो ई प्लस डी के इक्वल आ जाएगा, ठीक है ना। चलिए, तो हमें हमारे पास एक फार्मूला है जिसको हम ग्रेटिंग इक्वेशन बोलते हैं, और ग्रेटिंग इक्वेशन के according E plus D sine theta, E plus D sine theta equal to N lambda, आपको ये फार्मूला याद कर लेना है। इसको हम बोलते हैं ग्रेटिंग फार्मूला या ग्रेटिंग इक्वेशन, ग्रेटिंग इक्वेशन। बहुत सारे सवाल इसी के ऊपर लगेंगे। तो E plus D sine theta equal to N lambda में आप ई समझ रहे हैं क्या है, ई है, जैसे सपोज ये देखिए इस तरह से, अगर हम डबल स्लिट की बात करें तो ये जो स्लिट है, ये जो स्लिट है, इन स्लिटों की चौड़ाई को हम स्मॉल ई से रिप्रेजेंट करते हैं, और इन स्लिटों के बीच का जो सेपरेशन है उसको हम डी से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है ना। तो E plus D sine theta, और साइन थीटा का मतलब यहाँ पर क्या है, साइन थीटा का मतलब यही है कि जिस मैक्सिमा की बात करें उस मैक्सिमा का इस सेंट्रल पॉइंट से कितना एंगल बन रहा है, ये वाला थीटा है। तो क्वेश्चन में दिया हुआ है कि ये सेकंड ऑर्डर जो मैक्सिमा है वो theta equal to thirty degree पर मिल रहा है, तो थीटा की वैल्यू रखिए, और ई और डी की वैल्यू हमें नहीं पता है तो ई प्लस डी ऐसे रहने दीजिए। यहाँ हो जाएगा sine thirty is equal to order of max, fringe की बात हो रही, ये दूसरा ऑर्डर है, और जो लैम्डा है वो है five into ten power minus five. Solve करेंगे तो ये टेन हुआ, टेन पावर माइनस फाइव और टेन हो जाएगा टेन पावर माइनस फोर, और साइन थर्टी की value one by two, one by two में टू इधर आके मल्टीप्लाई करेगा, तो कुल मिला के आपको मिला क्या, आपको मिला, अ, two times ten power minus four E plus D, और ये पूरा आंसर किसमें आ गया, सेंटीमीटर। तो आपको मिल गया ई प्लस डी की value two into ten power minus four centimetre, लेकिन आपको निकालना है number of lines in one centimetre, जो कि एन डैश को बोलते हैं। तो एन डैश की वैल्यू आपको निकालनी है जो कि ई प्लस डी का रेसिप्रोकल होगा। तो यहाँ से आप देखिए एन डैश इक्वल टू हो जाएगा one upon E plus D, है ना। ग्रेटिंग एलिमेंट का उल्टा करेंगे तो वो हो जाएगा एन डैश। तो one upon two into ten power minus four, और टेन पावर माइनस फोर को ऊपर ले जाइए, टेन पावर प्लस में फोर अपान में टू, प्लस फोर को आप लिखिए हंड्रेड इंटू हंड्रेड और अपान में टू, इससे इसको कैंसिल करेंगे कितना आ जाएगा फिफ्टी, और फिफ्टी इंटू हंड्रेड करेंगे तो फाइव थाउजेंड हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना।
तो आपको ये ध्यान रखना है, this is called grating element या दो लगातार लाइनों के बीच का सेपरेशन। और पूरे ग्रेटिंग के अंदर कितने नंबर ऑफ लाइंस, एक सेंटीमीटर में कितनी लाइनें बन रही हैं उसको हम एन डैश से रिप्रेजेंट करते हैं, और दोनों के बीच का ये रिलेशन है कि grating element equal to one upon N dash के, ठीक है। और यहाँ से ये है आपका ग्रेटिंग इक्वेशन या ग्रेटिंग फार्मूला। इस फार्मूले से आप हमेशा ई प्लस डी की वैल्यू निकाल करके एन डैश की वैल्यू निकाल सकते हैं, ठीक है। चलिए नोट कर लीजिए इसको, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 12 देखेंगे। क्वेश्चन नंबर 12 में कह रहे हैं कि if the number of ruling on a grating is increased its resolving power will, यानी किसी भी ग्रेटिंग में अगर नंबर ऑफ रूलिंग या लाइनों की संख्या को बढ़ा दें तो इसकी रिजॉल्विंग पावर पर क्या प्रभाव पड़ेगा। तो ग्रेटिंग का resolving power general formula lambda upon D lambda is equal to small N into में कैपिटल एन। तो आप देखिए यहां पर जो कैपिटल एन है वो है नंबर ऑफ रूलिंग या नंबर ऑफ लाइंस। ग्रेटिंग में total number of lines capital N है, तो कैपिटल एन को कह रहे हैं अगर बढ़ा दिया जाए तो रिजॉल्विंग पावर पर क्या प्रभाव पड़ेगा, तो कैपिटल एन बढ़ेगा तो रिजॉल्विंग पावर भी बढ़ेगा, क्योंकि दोनों एक दूसरे के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। तो सिंपल सा आंसर हो जाएगा कि नंबर ऑफ लाइंस बढ़ाने से रिजॉल्विंग पावर बढ़ जाएगा, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, पीजीटी 2013 से। अगला सवाल है हमारे पास क्वेश्चन नंबर 13 पे कह रहे हैं the radius of first zone in a zone plate of focal length 20 centimetre for light of wavelength 5000 angstrom, यानी कि 20 सेंटीमीटर फोकल लेंथ वाले जोन प्लेट के अंदर फर्स्ट जोन का हमें रेडियस बताना है और जो लाइट यूज हो रहा है वो लाइट है 5000 एंगस्ट्रॉम। तो आपको पता है जोन प्लेट का जो फोकल लेंथ होता है, जोन प्लेट के अंदर जो जोन्स होते हैं उनके पास मल्टीपल फोकस होता है और उसके लिए फार्मूला है हमारे पास F M equal to R N square upon में टू एम माइनस वन और यहाँ पर एन इंटू लैम्डा, है ना। ये हमारे पास फार्मूला होता है जोन प्लेट के लिए। और यहां पर एम क्या है, M is the order of focus. Order of focus का मतलब कि कौन से फोकस आपको निकालनी है, क्योंकि जोन प्लेट के मल्टीपल फोकस होते हैं। फर्स्ट फोकस चाहिए तो एम की वैल्यू 1 रखेंगे, सेकंड फोकस चाहिए तो एम की वैल्यू 2 रखेंगे, इसी तरीके से बाकी वैल्यूज भी। और एन मतलब क्या है, N is the order of zone. Order of zone, क्योंकि आपको पता है कि जोन प्लेट के अंदर जो जितने भी आपको कंसेंट्रिक सर्किल या संकेंद्रीय वृत्त दिखाई देते हैं उन्हीं को हम जोन बोलते हैं, और ऐसे बहुत सारे जोन्स उसमें बने होते हैं, बहुत सारे सर्किल बने होते हैं। तो कौन से वाले जोन का कौन सा वाला फोकस चाहिए उसके अकॉर्डिंग आपको एन और एम की वैल्यू पुट करनी होती है, ठीक है। यहां पर इस क्वेश्चन में जो जोन की बात चल रही है वो फर्स्ट जोन की बात चल रही है। तो फर्स्ट जोन का मतलब ये कि एन की वैल्यू यानी ऑर्डर ऑफ जोन एन की वैल्यू कितनी, 1।
लेकिन ये नहीं पता चल रहा है कि फर्स्ट जोन का कौन सा फोकस निकालना है, जो ट्वेंटी, कौन सा फोकस ये दिया हुआ है ट्वेंटी सेंटीमीटर। तो जब कभी भी आपको ये मेंशन ना हो कि कौन से ऑर्डर का फोकस है, तो इसका मतलब ये फर्स्ट ऑर्डर का फोकस होता है, जिसको हम प्रिंसिपल फोकस बोलते हैं, है ना। जब एम की वैल्यू वन रखते हैं that is called principal focus. अगर कुछ नहीं मेंशन है दैट इज प्रिंसिपल फोकस की बात चल रही है, ठीक है। और आपको ये प्रिंसिपल फोकस की जो वैल्यू गिवन है वो है कितनी, ट्वेंटी सेंटीमीटर। जो लाइट यूज हुआ है वो लाइट का वेवलेंथ है फाइव थाउजेंड एंगस्ट्राम। अब देखिए ये सेंटीमीटर में है, ये एंगस्ट्राम में है, तो दोनों को सेम यूनिट में रखना होगा। तो five thousand into ten power minus ten metre हो गया और टेन पावर टू से मल्टीप्लाई कर दिया, ये सेंटीमीटर में हो गया। तो इसको हम लिखेंगे फाइव इंटू ये ten power three, ten power two, ten power five हुआ, इसके साथ सॉल्व करके टेन पावर माइनस फाइव हुआ सेंटीमीटर, ठीक है। अब ये सारी वैल्यूज को आप इस फार्मूले में रख दीजिए तो आपको मिल जाएगा फर्स्ट जोन का रेडियस। तो यहाँ पर हो जाएगा R one first zone, N की value one, square is equal to, ये क्रॉस मल्टीप्लाई करेगा इसमें तो एफ एम का मतलब एफ वन है और यहाँ पर वन रखेंगे तो टू माइनस वन यानी कि वन आ जाएगा, एन की वैल्यू भी वन रख देंगे तो सिर्फ क्या बचेगा, लैम्डा बचेगा। यानी एफ वन और लैम्डा से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो आर वन स्क्वायर मिल जाएगा। तो एफ वन कितना है, ट्वेंटी सेंटीमीटर, और लैम्डा जो है वो है five into ten power minus five centimetre. तो ये हो जाएगा आपका मल्टीप्लाई करने के बाद हंड्रेड और ten power minus five multiply करेंगे ten power minus three centimetre square actual में होगा, ये स्क्वायर होगा क्योंकि ये आर वन का स्क्वायर है ना, तो ये मल्टीप्लाई करने के बाद स्क्वायर आ जाएगा, सेंटीमीटर स्क्वायर। तो यहाँ पर हो जाएगा आर वन स्क्वायर। अब इसको सॉल्व करने के लिए आप ऐसा कर सकते हैं, टेन पावर माइनस थ्री है, इसको टेन पावर माइनस वन से मल्टीप्लाई और टेन से डिवाइड करेंगे तो ये आपका बन जाएगा ten power minus four into में टेन और सेंटीमीटर स्क्वायर। तो आर वन स्क्वायर की वैल्यू मिल गई, आप इसका स्क्वायर रूट कर लीजिए तो आर वन की वैल्यू आ जाएगी। तो आर वन इक्वल टू देखिए टेन पावर माइनस फोर का स्क्वायर रूट हो जाएगा टेन पावर माइनस टू और टेन का स्क्वायर रूट करेंगे तो ये आ जाएगा थ्री पॉइंट वन सिक्स और ये अब आएगा सेंटीमीटर में। मल्टीप्लाई करें, ये टेन पावर माइनस टू मतलब हंड्रेड से डिवाइड इसको करेंगे तो ये डेसिमल टू पॉइंट लेफ्ट में खिसक जाएगा तो zero point zero three one six centimetre, ठीक है। ये हो जाएगा फर्स्ट जोन का रेडियस जिसका फोकस है twenty centimetre. Option number A जो है वो करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ये जनरल फार्मूले में दो पॉइंट ध्यान रखना है, एक तो किसी भी जोन प्लेट के पास मल्टीपल फोकस होते हैं और वो फोकस कई चीजों के ऊपर डिपेंड करता है कि ऑर्डर ऑफ, अ, मतलब ऑर्डर ऑफ जोन क्या है और जो लाइट आप यूज कर रहे हैं उस लाइट का वेवलेंथ कितना है, ठीक है ना। और इसके अलावा कि आप जिस जोन की बात कर रहे होंगे उस जोन का जो रेडियस होता है उसके ऊपर भी ये डिपेंड करता है। तो ये है ऑर्डर ऑफ जोन, पहला जोन, दूसरा जोन, तीसरा जोन, इसके हिसाब से एन की वैल्यू। और ये जो एम है उसको हम बोलते हैं ऑर्डर ऑफ फोकस, यानी फर्स्ट फोकस, सेकंड फोकस या थर्ड फोकस, ठीक है। और कुछ भी नहीं दिया हुआ है तो ये अंडरस्टूड है कि प्रिंसिपल फोकस की बात हो रही है तो एम की वैल्यू वन रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में कह रहे हैं कि third focal length of a zone plate For a light of wavelength lambda and radius of nth zone R N is given by, ठीक है ना। तो आपको बताना है third focal length. Third focal length मतलब ऑर्डर ऑफ फोकल लेंथ जो है एम की वैल्यू कितनी, 3। तो एम की वैल्यू 3 यूज करनी है और जो लाइट यूज किया जा रहा है वो लैम्डा है और एनथ ऑर्डर का जोन हमें यूज करना है और एनथ ऑर्डर का जो जोन है उसका रेडियस है आर एन। तो फार्मूला आपके पास है ही, F M is equal to R N, nth order के जोन की बात हो रही है तो आर एन रेडियस भी दिया हुआ है तो आर एन स्क्वायर अपान ये टू एम माइनस वन और यहाँ पर ऑर्डर ऑफ जोन और उसके बाद जो लाइट यूज हो रहा है उसका वेवलेंथ। ठीक है, तो थर्ड ऑर्डर का, अ, नहीं, थर्ड फोकल लेंथ हमें पता करना है एनथ ऑर्डर के जोन के लिए। तो एनथ ऑर्डर जोन है तो यहाँ भी एन, यहाँ भी एन रहेगा और जो फोकल लेंथ है वो थर्ड फोकल लेंथ है थर्ड ऑर्डर का, तो यहाँ पर एफ थ्री हो जाएगा। दिस, इसको सॉल्व करने के बाद F three is equal to R N square upon में यहाँ थ्री रखेंगे तो three into two six minus one करेंगे फाइव हो जाएगा, उसके बाद स्मॉल एन आ जाएगा और लेमडा आ जाएगा। ठीक है, ये आपके पास फार्मूला हो गया F three equal to R N square upon five N lambda, यानी कि ऑप्शन नंबर सी जो है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। आसान है ये सब, मतलब फार्मूले के ऊपर ही ज्यादातर क्वेश्चन आए हैं, बस दो चार वही फार्मूले आपके पास है। एक तो मिसिंग ऑर्डर का क्वेश्चन, दूसरा रिजॉल्विंग पावर का क्वेश्चन, यही कुछ खास तरह के और इसके अलावा जो आपका, अ, ग्रेटिंग एलिमेंट है या number of lines in, uh, per centimetre, इसके ऊपर जो क्वेश्चन आते हैं, बस इतने ही न्यूमेरिकल है, बाकी सब आपके प्रॉपर्टीज बेस्ड है। In diffraction through a single slit when the width of slit is decreased the width of central maxima, अगर हम स्लिट की विड्थ को कम करें तो सेंट्रल मैक्सिमा की विड्थ पर क्या फर्क पड़ेगा? तो आपको पता है सिंगल स्लिट के केस में जो सेंट्रल मैक्सिमा होता है उसकी अगर हम एंगुलर विड्थ की बात करें तो एंगुलर विड्थ का एक्सप्रेशन आया था टू लैम्डा अपान में ई, यही आया था। और टू लैम्डा अपान ई में जो ई है वो क्या है, ये है विड्थ ऑफ स्लिट, ये है विड्थ ऑफ स्लिट, यानी कि अगर स्लिट की चौड़ाई को हम क्या कर दें, अगर हम स्लिट की चौड़ाई को कम कर दें, डिक्रीज कर दें, तो जो सेंट्रल मैक्सिमा है उसकी जो चौड़ाई होगी वो बढ़ जाएगी, है ना। स्लिट की चौड़ाई को कम करेंगे तो सेंट्रल मैक्सिमा की जो चौड़ाई है, जो फ्रिंज विड्थ है वो ज़्यादा हो जाएगा, बढ़ जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर ए जो है वो करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, और इसी हिसाब से लाइट वाला केस एक क्वेश्चन पीछे पूछा गया था ना कि अगर हम रेड लाइट को ब्लू लाइट से रिप्लेस कर दें तो सेंट्रल मैक्सिमा के विड्थ पर क्या फर्क पड़ेगा। तो वेवलेंथ का इफेक्ट आप देख रहे हैं और स्लिट की विड्थ का भी इफेक्ट आप देख रहे हैं। अगर आप लाइट ऐसा चेंज कर रहे हैं कि उसमें वेवलेंथ घट रहा है तो इसकी जो चौड़ाई है वो भी घट जाएगी, अगर वेवलेंथ बढ़ रहा है तो इसकी चौड़ाई भी बढ़ जाएगी, क्योंकि इसके साथ ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। और दूसरा ये कि स्लिट की विड्थ को घटाएँगे तो ये बढ़ेगा और इसको बढ़ाएँगे तो ये घटेगा, तो इसका ऑप्शन नंबर ए जो है वो करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर फिफ-, अ, 16।
इसमें करें grating of width 2.5 centimetre consist of 5000 lines per centimetre, resolving power of grating in third order is. ऐसा बिल्कुल सेम क्वेश्चन हम पीछे कर चुके हैं, इसको भी कर लेते हैं। थर्ड ऑर्डर की बात हो रही है, यानी ऑर्डर ऑफ फ्रिंज एन की वैल्यू 3 हो जाएगी और नंबर ऑफ लाइंस एक सेंटीमीटर में 5000 है, टोटल 2.5 सेंटीमीटर उसकी चौड़ाई है, तो टोटल नंबर ऑफ लाइंस आप निकालेंगे 2.5 इंटू कितनी, इंटू 5000, ये हो जाएगा टोटल नंबर ऑफ लाइंस। तो 25 गुणे 5 करेंगे कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 125, और उसके बाद ये 3 जीरोज, लेकिन एक के पहले डेसिमल लगा देंगे तो ये हो जाएगा 12500 टोटल नंबर ऑफ लाइंस। और ये ऑर्डर मिल गया आपको 3, तो आपको रिजॉल्विंग पावर निकालना है ग्रेटिंग का, तो resolving power lambda upon D lambda is equal to small N into capital N, ठीक है, स्मॉल एन 3 हो गया तो 3 इंटू ये 12500 मल्टीप्लाई कर लीजिए, 0 0 5 7 3, कितना हो गया 37500, ये हो जाएगा रिजॉल्विंग पावर की वैल्यू, ठीक है, यानी ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 17 में कह रहे हैं कि the dispersive power of grating is directly proportional to wavelength, separation of lines, frequency of light used is independent of light used. देखिए जो डिस्पर्सिव पावर का जनरल फार्मूला होता है किसी भी ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट के लिए, जैसे आपने, अ, रिजॉल्विंग पावर का फार्मूला पढ़ा lambda upon D lambda general formula, बाकी वो अलग-अलग ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट के लिए वो इक्वेशन किसी और टर्म के इक्वल होता है। बिल्कुल वैसे ही जो डिस्पर्सिव पावर का जनरल फार्मूला है ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट के लिए वो है डी थीटा अपान में डी लैम्डा, है ना, डी थीटा अपान में डी लैम्डा जो है इसको हम बोलते हैं ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट का डिस्पर्सिव पावर, ठीक है। अब ये जो आपका d theta upon D lambda है, अगर आप इसको ग्रेटिंग के लिए कैलकुलेट करना चाहते हैं तो आपको ग्रेटिंग का ये इक्वेशन लिखना होगा, E plus D sine theta is equal to N lambda, जिसको हम ग्रेटिंग इक्वेशन या ग्रेटिंग फार्मूला बोलते हैं। अगर हम इस इक्वेशन को, ये देखिए थीटा के टर्म में इक्वेशन दिख रहा है, अगर हम इस इक्वेशन को लैम्डा के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट कर दें तो हमें यहाँ से डिस्पर्सिव पावर का एक्सप्रेशन मिल सकता है। तो देखिए क्या मिलेगा, E plus D as a constant बाहर आएगा, साइन थीटा को हम सीधे लैम्डा के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट नहीं कर सकते तो पहले थीटा के रिस्पेक्ट में करेंगे तो साइन थीटा का कॉस थीटा हो जाएगा, और अब थीटा को डिफरेंशिएट करिए लैम्डा के रिस्पेक्ट में तो d theta upon D lambda is equal to यहाँ पर एन एज अ कांस्टेंट बाहर आएगा और लैम्डा का लैम्डा के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन करने पर 1 आ जाएगा, ठीक है। यहाँ से d theta upon D lambda आप निकालेंगे तो d theta upon D lambda is equal to small N upon में ई प्लस डी और उसके साथ में कॉस थीटा, ठीक है। और ये जो ई प्लस डी है इसको हम बोलते हैं ग्रेटिंग एलिमेंट, जो कि इक्वल होता है 1 अपान एन डैश के, और एन डैश का मतलब है number of lines, number of lines in 1 centimetre, number of lines in 1 centimetre, इसको एन डैश को बोलते हैं। और यहां से हम अगर निकालें इस एन डैश को अगर हम इस साइड ले जाएं और ये इधर अपान में चला जाए तो आपको क्या मिलेगा, N dash is equal to one upon E plus D. N dash equal to one upon क्या मिलेगा, ई प्लस डी। तो ई प्लस डी जो है वो क्या है, ई प्लस डी का मतलब यहां पर है separation between two lines, separation between two lines, यानी कि ग्रेटिंग के ऊपर बहुत सारी लाइनें हैं लेकिन उसके दो लाइनों के बीच का जो सेपरेशन है उसी को हम ग्रेटिंग एलिमेंट बोलते हैं। ई प्लस डी के बराबर होता है या वन अपान एन डैश के बराबर होता है। और एन डैश का मतलब क्या है, number of lines in one centimetre. ठीक है, तो आप यहां पर चाहें तो one upon E, one upon E plus D को एन डैश से अगर रिप्लेस करेंगे तो ये बन जाएगा आपका एन स्मॉल एन और उसके बाद एन डैश और अपान में क्या आएगा, कॉस ऑफ थीटा। और यहां से आपको दिख रहा है कि जो आपका dispersive power d theta upon d lambda है वो एन डैश के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, है ना, यही पूछा था इन्होंने किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, तो एन डैश के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। और एन डैश क्या है, N dash is the number of lines in one centimetre. एक सेंटीमीटर में लाइनों की जो संख्या है ये उसके इक्विवेलेंट है। और इस हिसाब से देखा जाए तो कोई भी ऑप्शन करेक्ट, अ, करेक्ट नहीं होगा, क्योंकि डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू के हिसाब से यहाँ पर ये दिया ही नहीं है number of lines in one centimetre. एक चीज यहाँ पर है कि डायरेक्टली प्रोपोर्शनल की जगह पर अगर सिर्फ प्रोपोर्शनल या इन्वर्सली प्रोपोर्शनल दिया होता तो ये वाला आंसर करेक्ट हो जाता, क्योंकि सेपरेशन ऑफ लाइंस, दो लाइनों के बीच का जो सेपरेशन है उसी को तो हम ई प्लस डी या फिर ग्रेटिंग एलिमेंट बोलते हैं। और ये ग्रेटिंग एलिमेंट यहां पर देखिए वन के अपान में है, तो इसका मतलब कि डिस्पर्सिव पावर जो है वो ग्रेटिंग एलिमेंट या सेपरेशन ऑफ लाइंस के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल नहीं है बल्कि इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। और यहां पर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल दिया हुआ था, इस हिसाब से कोई भी ऑप्शन करेक्ट नहीं होगा। लैंग्वेज थोड़ा सा सही करेंगे तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए तो अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 18। क्वेश्चन नंबर 18 में कह रहे हैं ग्रेटिंग है 50,000 lines per centimetre, the maximum wavelength that can be measured by this grating is. ठीक है, तो आपको दिया हुआ है 50,000 लाइंस पर सेंटीमीटर और आपको पता है एक सेंटीमीटर में जो लाइनों की संख्या है उसको हम एन डैश से रिप्रेजेंट करेंगे, तो इसका मतलब एन डैश की वैल्यू दी हुई है कितनी, 50,000, है ना, एक सेंटीमीटर में लाइनों की संख्या। और जो मैक्सिमम वेवलेंथ मेजर किया जा सकता है वो आपको पता करना है। तो आप यहां पर यूज करेंगे ग्रेटिंग का इक्वेशन या ग्रेटिंग का formula E plus D sine theta is equal to N into lambda, ये है ग्रेटिंग का फार्मूला या इक्वेशन। और आपको इसमें अगर लैम्डा की वैल्यू मैक्सिमम चाहिए तो लैम्डा की मैक्सिमम वैल्यू निकालने के लिए आपको साइन थीटा की मैक्सिमम वैल्यू निकालनी होगी। या तो आप एक काम कर लीजिए, लैम्डा इक्वल टू आप ऐसे लिख लीजिए, पहले इसको इधर ले जाकर के ये बन जाएगा E plus D sine theta और अपान में एन।
है ना। तो अगर आपको लैम्डा की वैल्यू चाहिए मैक्सिमम, अगर आपको लैम्डा की वैल्यू चाहिए मैक्सिमम तो आपको साइन थीटा की वैल्यू रखनी होगी मैक्सिमम और एन की वैल्यू रखनी होगी मिनिमम, है ना। एन की वैल्यू मिनिमम और साइन थीटा की वैल्यू अगर आप मैक्सिमम रखेंगे तो लैम्डा की वैल्यू भी मैक्सिमम आ जाएगी, और साइन थीटा की मैक्सिमम वैल्यू वन होती है और एन की मिनिमम वैल्यू भी वन होती है। ऑर्डर ऑफ फ्रिंज मिनिमम वन और साइन थीटा साइन नाइन्टी के लिए वन होता है मैक्सिमम वैल्यू, तो ये भी वन ये भी वन, तो आपको लैम्डा मैक्सिमम मिल जाएगा कितना, ई प्लस डी के बराबर। और आपको इस क्वेश्चन में ई प्लस डी नहीं गिवन है, लेकिन आपको पता है कि E plus D equal to होता है वन अपान क्या, एन डैश के। हमने आपको ग्रेटिंग एलिमेंट का फार्मूला बताया, तो वन अपान एन डैश रख दीजिए। एन डैश मतलब number of lines in one centimetre, इतनी लाइनें हैं एक सेंटीमीटर में, तो उसको रख दीजिए वन अपान फिफ्टी थाउजेंड। यही आपका आंसर हो जाएगा मैक्सिमम, यही वेवलेंथ है जिसको हम मेजर कर सकते हैं। लेकिन सारे ऑप्शन एंगस्ट्राम में दिए हुए हैं, इसको आपको एंगस्ट्राम में कन्वर्ट करना होगा। तो फाइव के बाद चार जीरोज हैं, तो इसको आप लिख सकते हैं फाइव इंटू टेन पावर में फोर, और ये ऊपर जाएगा तो माइनस फोर बनेगा, यानी आपको मिल गया lambda maximum is equal to one upon five into ten power minus four. और आप एक काम कर सकते हैं, टेन से मल्टीप्लाई डिवाइड करेंगे तो टेन बाई फाइव यानी कि टू बनेगा, और जो डिवाइड किया वो ऊपर जाकर के बन गया टेन पावर ऑफ माइनस फाइव। लेकिन ये जो आंसर आया है अभी वो किस में आएगा, ये पूरा का पूरा आंसर ये पर सेंटीमीटर में दिया था, यानी ये पूरा आंसर सेंटीमीटर में आ रहा है। और आपको इसको एंगस्ट्राम में कन्वर्ट करना है, टेन पावर माइनस फाइव है, सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट करने के लिए टेन पावर माइनस टू से मल्टीप्लाई मीटर में हो गया, ठीक है। तो माइनस फाइव माइनस टू यानी टू इंटू, अब ये यहाँ पर मिक्स हो रहा है, अलग करना पड़ेगा, यानी ये यहाँ से आपको मिल जाएगा two into ten power minus seven metre, two into ten power minus seven metre. आप थाउजेंड से मल्टीप्लाई डिवाइड कर दीजिए, ये बन जाएगा टू थाउजेंड और ये बन जाएगा ten power minus ten metre, और ten power minus ten metre को एंगस्ट्राम बोलते हैं, तो ये हो जाएगा टू थाउजेंड एंगस्ट्राम, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका लैम्डा मैक्सिमम की value, option number A correct हो जाएगा, ठीक। तो यही दो तीन फार्मूले हैं जो बार-बार घूम फिर करके लगभग हर सवाल में यूज होते हैं। E plus D sine theta equal to N lambda और E plus D equal to one upon N dash और lambda upon D lambda equal to small N into capital N, है ना, और dispersive power D theta upon D lambda equal to, uh, क्या फार्मूला आया था, N upon E plus D cos theta. यही चार पांच फार्मूले हैं जो घूम फिर करके लगभग हर एक सवाल में, हर एक न्यूमेरिकल में यूज होंगे। अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर 19 में कह रहे हैं कि the highest order spectrum which may be observed with monochromatic light of wavelength 5000 angstrom by means of a grating with five hundred, uh, 5000 lines per centimetre will be. तो वैल्यू जो जो गिवन है आप इसको लिख सकते हैं, लैम्डा की वैल्यू गिवन है 5000 एंगस्ट्राम और 5000 लाइंस पर सेंटीमीटर का मतलब कि ये एन डैश की वैल्यू गिवन है, है ना। एक सेंटीमीटर में जितनी लाइनें होती हैं उसी को हम एन डैश से रिप्रेजेंट करते हैं। और हमें पता क्या करना है, हमें पता करना है अधिकतम कोटि का स्पेक्ट्रम जिसको देखा जाएगा, यानी एन की वैल्यू ऑर्डर ऑफ स्पेक्ट्रम या ऑर्डर ऑफ फ्रिंज पता करना है, वो भी मैक्सिमम। तो आपके पास कोई ऐसा फार्मूला है जिसमें लैम्डा और एन यूज होता हो, और यहाँ पर क्या दिया हुआ है, वेवलेंथ भी दिया हुआ है, मतलब वेवलेंथ दिया हुआ है, ऑर्डर पूछ रहा है, और ये आपको एन डैश दिया हुआ है, ठीक है। यहाँ पर देखिए E plus D sine theta is equal to क्या होता है, ये एन लैम्डा के, है ना। और आपको एन की वैल्यू कैसी चाहिए, मैक्सिमम। एन की वैल्यू मैक्सिमम निकालने के लिए साइन थीटा मैक्सिमम रखना होगा, जिसकी वैल्यू वन होती है। तो आपको E plus D is equal to मिला क्या, ये एन मैक्सिमम निकालने के लिए यहाँ पर हमने वन रख दिया और साथ में ये क्या है, लैम्डा। तो आपको यहाँ से N maximum is equal to हो जाएगा ई प्लस डी और अपान में लैम्डा, ठीक है। और आपको ई प्लस डी की वैल्यू नहीं पता है लेकिन एन डैश की वैल्यू पता है, तो आपको यही पता है कि E plus D equal to होता है वन अपान के एन डैश, यानी वन के अपान में फाइव थाउजेंड ये ई प्लस डी की वैल्यू हो जाएगी। यहाँ पर रख दीजिए वन अपान में फाइव थाउजेंड और इंटू में लैम्डा की वैल्यू यहाँ पर है फाइव थाउजेंड एंगस्ट्राम, तो यहाँ पर फाइव थाउजेंड और एंगस्ट्राम को आप किस में कन्वर्ट कर लीजिए, एंगस्ट्राम को आप कन्वर्ट कर लीजिए, क्योंकि ये है पर सेंटीमीटर के हिसाब से, तो इसको भी सेंटीमीटर में टेन पावर माइनस टेन मीटर हुआ और टेन पावर टू से मल्टीप्लाई करके सेंटीमीटर हुआ। अब यहाँ से आपको ऑर्डर ऑफ फ्रिंज मिल जाएगा इसको सॉल्व करने के बाद। देखिए यहाँ पर थ्री, यहाँ पर थ्री सिक्स हुआ, सिक्स और टू मिला करके एट हुआ, यहाँ माइनस टेन था तो बचा कितना, ten power minus two, ten power minus two ऊपर चला गया और यहाँ फाइव और फाइव बचा हुआ है, है ना, फाइव और फाइव बचा हुआ है, तो यानी कुल मिलाकर के टेन पावर माइनस टू ऊपर जाके टेन पावर प्लस टू यानी हंड्रेड, और फाइव और फाइव मिला करके ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव से इसको डिवाइड करिए कितना आ गया, फोर आ गया, यानी N maximum is equal to four. तो मैक्सिमम जो फ्रिंज देखा जा सकता है वो कितना है, फोर है। फोर्थ ऑर्डर तक के फ्रिंज को यहाँ पर देखा जा सकता है, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखते हैं, क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर 28 में कह रहे हैं, अच्छा सॉरी सॉरी सॉरी, देखिए यहाँ पर थोड़ा सा सीक्वेंस गड़बड़ हो गया है, सीक्वेंस थोड़ा सा गड़बड़ हो गया। क्वेश्चन नंबर 19 के बाद हम थोड़ा सा स्किप करेंगे, 20 पर आएंगे, यहाँ से है क्वेश्चन नंबर 20, फिर वापस आएंगे। क्वेश्चन नंबर 20 में कह रहे हैं the missing order of N slit diffraction pattern of slit width are 0.16 mm and they are 0.8 mm apart, ठीक है। यानी कि आपसे एक ऐसे सिचुएशन की बात की जा रही है जिसमें स्लिटों की जो चौड़ाई है, ये जो स्लिट की विड्थ है जिसको हम स्मॉल ई से रिप्रेजेंट करते हैं, तो स्लिट विड्थ दिया हुआ है 0.16 mm और इन स्लिटों के बीच की जो डिस्टेंस है जिसको डी से रिप्रेजेंट करते हैं ये है 0.8 सेंटीमीटर। तो आपको मिसिंग ऑर्डर जो है, जो आपका इंटरफेरेंस पैटर्न का मिसिंग ऑर्डर है वो आपको बताना है, ठीक है ना। तो आपको मिसिंग ऑर्डर के लिए हमने फार्मूला बताया हुआ है ई अपान में E plus D is equal to M upon में स्मॉल एन।
ये है मिसिंग ऑर्डर का फार्मूला, यही है आपका मिसिंग ऑर्डर। ये क्या है? मिसिंग ऑर्डर। और यहाँ जो m है वो नेचुरल नंबर है, इसकी वैल्यू हो जाएगी one two three and so on. ठीक है, तो आपको ई की वैल्यू पता है, फ्रिंज की जो, सॉरी स्लिट की जो विड्थ है वो पता है, और स्लिटों के बीच की डिस्टेंस पता है, तो ई और ई प्लस डी यहाँ रख दीजिए, एम की वैल्यू वन टू थ्री रखेंगे तो मिसिंग ऑर्डर कौन कौन सा है इसमें से आपको वो पैटर्न मिल जाएगा। तो यहाँ पर वैल्यू रखते हैं, ई की वैल्यू कितनी है, ई की वैल्यू है zero point one six M M, और यहाँ पर हो जाएगा zero point one six plus D की वैल्यू है zero point eight is equal to M और अपान में एन, और इन दोनों को आपको प्लस करना, और प्लस करने में मिस्टेक यहाँ पर हो जाता है, आठ आठ सोलह और आठ त्रिक चौबीस कर देते हैं, पॉइंट टू फोर करेंगे तो बिल्कुल गलत आंसर आएगा। देखिए जीरो पॉइंट वन सिक्स के बाद जीरो पॉइंट एट है, क्या है जीरो पॉइंट एट है, दैट मीन्स ये जीरो पॉइंट एट जीरो हो गया, सिक्स हो गया और नाइन हो गया, जीरो पॉइंट नाइन सिक्स आएगा, जीरो पॉइंट टू फोर नहीं आएगा। ये एक बहुत बड़ी गलती यहाँ पर होती है। तो यहाँ से ये आ गया जीरो पॉइंट वन सिक्स और अपान में zero point nine six is equal to M के अपान में एन, और डेसिमल दोनों में दो दो डिजिट पर है तो ये sixteen upon ninety six equal to M के अपान में एन, इससे इसको डिवाइड करिए, छह बार जाएगा तो आपको मिल जाएगा small N equal to six times of M, और एम की वैल्यू वन टू थ्री रखते जाइए तो आपको मिसिंग ऑर्डर मिल जाएगा। वन रखने पर सिक्स आएगा, टू रखने पर ट्वेल्व आएगा, थ्री रखने पर एटीन आएगा एंड सो ऑन। इसी तरीके से सारे मिसिंग ऑर्डर जो हैं, जिस ऑर्डर के पैटर्न आपको नहीं दिखाई दे रहे हैं वो आपको यहाँ पर पता चल जाएंगे। ठीक है, तो छः बारह अट्ठारह चौबीस इस तरीके का जो पैटर्न होगा वो मिसिंग ऑर्डर होगा। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो मिसिंग ऑर्डर के लिए ये फार्मूला याद रखना है। नीचे ये जो है एन, ये है मिसिंग ऑर्डर ऑफ इंटरफेरेंस, और ये जो एम है that is called, uh, natural number one two three, और ई जो है वो है स्लिट की विड्थ, ये वाली स्लिट की विड्थ, ये वाली स्लिट की विड्थ, और डी जो है उन दोनों स्लिटों के बीच का सेपरेशन है। ठीक है, देखिए ये जो सिंबल्स हैं वो अलग-अलग बुक्स में अलग-अलग तरीके से हैं। ज्यादातर बुक्स में क्या होता है, स्लिटों की जो चौड़ाई है उसको स्मॉल ए और इनके बीच की जो गैपिंग है उसको बी, स्मॉल बी से रिप्रेजेंट करते हैं। लेकिन ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कौन सा सिंबल लेकर के चलते हैं। हमने पिछली बार जो लेक्चर पढ़ाया था, जो नोट्स प्रोवाइड किया था, उसमें यही सिंबल लेकर के चले थे, तो अभी भी यही पैटर्न लेकर चल रहे हैं ताकि कंफ्यूजन ना हो। अगर आप दो तीन तरीके से करने की कोशिश करेंगे तो फिर गड़बड़ हो जाएगा, क्योंकि सबके सिंबल अपने अलग-अलग तरीके से एज्यूम किए जाते हैं। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मिसिंग ऑर्डर बहुत ज्यादा पूछा जाता है। Question number twenty one, the, uh, grating formula is given by, grating formula, तो ग्रेटिंग फार्मूला तो आपको पता ही है, grating formula E plus D sine theta, यही है ना, E plus D sine theta is equal to N lambda.
यही है ग्रेटिंग फार्मूला। एन जो है ऑर्डर ऑफ फ्रिंज है, थीटा आपको पता है कि जो आपका, अ, पैटर्न दिखता है मिनिमा का जो पोजीशन है, एंगुलर पोजीशन है, डी जो है वो आपका स्लिटों के बीच का सेपरेशन है और ई जो है स्लिट की विड्थ है। यहाँ पर ई प्लस डी वाला सिंबल ही नहीं है, जैसा कि अभी हमने बताया था, ए और बी लेकर चल रहे हैं, तो यही वाला जो फार्मूला है ये बिल्कुल करेक्ट है। इसी को हम ग्रेटिंग फार्मूला या ग्रेटिंग इक्वेशन बोलते हैं और इसी से मैक्सिमम क्वेश्चन आपके सॉल्व हो जाएंगे। तो E plus D sine theta equal to N lambda, ये वाला आंसर करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन देखिए, तो क्वेश्चन नंबर 22 में कह रहे हैं कि in Fraunhofer's diffraction at a single slit intensity of light is, यानी कि सिंगल स्लिट से फ्राउनहोफर डिफ्रैक्शन होने पर लाइट की इंटेंसिटी का कौन सा एक्सप्रेशन इसमें से सही है। ठीक है, तो इसके लिए पहले तो आप तीनों ही केस का आंसर याद रखें, तीनों ही केस का ये रिजल्ट याद रखें, चाहे सिंगल स्लिट हो, डबल स्लिट हो या मल्टीपल स्लिट हो, तीनों ही केस में इंटेंसिटी का फार्मूला आपको याद रखना चाहिए, क्योंकि ये जरूरी तो नहीं है कि हर बार सिंगल स्लिट ही पूछेंगे। ज्यादातर केस में वैसे सिंगल स्लिट और, अ, जो एन स्लिट या ग्रेटिंग का केस है वो पूछा जाता है, लेकिन आप तीनों याद रखें। तो सिंगल स्लिट के केस में इंटेंसिटी का जो एक्सप्रेशन आता है वो होता है I is equal to I naught sine square alpha upon alpha square. ठीक है, ये है सिंगल स्लिट से डिफ्रैक्शन पर इंटेंसिटी का एक्सप्रेशन, जहां पर आई नॉट का मतलब है are not का स्क्वायर या फिर आप ए नॉट का स्क्वायर, कुछ भी ऐसा कांस्टेंट दे सकते हैं, उसका स्क्वायर जो है उसको आई नॉट बोल रहे हैं, यानी कांस्टेंट इंटेंसिटी वाले टर्म को आई नॉट बोल दिए। दूसरा देखिए, जब हम डबल स्लिट से डिफ्रैक्शन की बात करते हैं तो डबल स्लिट में क्या होता है, आपने Supplementary lecture में पढ़ा हुआ है। डबल स्लिट में इंटरफेरेंस और डिफ्रैक्शन दोनों फ्रिंजें बनती हैं और इसलिए यहाँ पर जो इंटेंसिटी का एक्सप्रेशन आता है उसमें इंटरफेरेंस टर्म भी होता है और डिफ्रैक्शन टर्म भी होता है। तो ये एक्सप्रेशन आता है फोर आई नॉट, बाकी चीजें यहाँ पर as it is sine square alpha upon alpha square into में कॉस स्क्वायर बीटा। ठीक है, और इसमें ये जो है वो, वो है आपका डिफ्रैक्शन, ये है आपका डिफ्रैक्शन टर्म और ये है आपका इंटरफेरेंस टर्म। कई बार ये भी चीज पूछा जाता, जाता है कि इसमें से कौन सा टर्म डिफ्रैक्शन टर्म है और कौन सा इंटरफेरेंस टर्म है। तो ये हो गया आपका डबल स्लिट से, अ, डिफ्रैक्शन के बाद इंटेंसिटी का एक्सप्रेशन। और लास्ट है आपका एन स्लिट या मल्टीपल स्लिट या ग्रेटिंग से डिफ्रैक्शन के बाद इंटेंसिटी का एक्सप्रेशन। और इनका एक्सप्रेशन क्या है कि I is equal to I naught sine square alpha upon alpha square into sine square capital N beta और अपान में साइन स्क्वायर बीटा। ठीक है, ये है आपका मल्टीपल स्लिट या एन स्लिट से डिफ्रैक्शन के बाद इंटेंसिटी का एक्सप्रेशन। इसमें ये वाला जो टर्म है वो है आपका डिफ्रैक्शन टर्म, इसको बोलते हैं, और इस वाले टर्म को हम बोलते हैं इंटरफेरेंस टर्म। ठीक है, तो ये चीज भी आपको याद रखना है कि diffraction term, interference term, diffraction term, interference term. इसमें सिर्फ डिफ्रैक्शन होता है सिंगल स्लिट में, तो इसमें ऐसी कोई बात नहीं।
ठीक है, एक चीज यहाँ पर और आप ध्यान रखें कि ये वाला जो टर्म है, जब हम इसको सिंप्लीफाई करते हैं, इसका जब हम लिमिट लेते हैं तो ये रिजल्ट निकल के आता है I is equal to I naught sine square alpha upon alpha square into में यहाँ से निकल के आता है एन का स्क्वायर, है ना। ये मतलब sine n beta upon sine beta का इसको होल स्क्वायर बना सकते हैं, तो यहाँ से ये पूरा निकल के आता है एन का स्क्वायर। तो कई बार ये भी पूछा जाता है कि एन स्लिट से डिफ्रैक्शन के बाद जो इंटेंसिटी होती है वो टोटल नंबर ऑफ लाइंस जो होती हैं कैपिटल एन, जो उस पूरे ग्रेटिंग के ऊपर टोटल नंबर ऑफ लाइंस हैं उसके ऊपर किस तरीके से डिपेंड करती हैं। तो I proportional to capital N square, ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आपको ध्यान रखना है एन स्लिट के केस में या ग्रेटिंग के केस में। बाकी सिंगल स्लिट के केस में आप देख पा रहे हैं I equal to I naught sine square alpha upon alpha square, या इसको आप साइन अल्फा अपान अल्फा का होल स्क्वायर बोल सकते हैं। और इस हिसाब से कोई भी ऑप्शन करेक्ट नहीं है, यहाँ पर स्क्वायर होगा तो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। जहाँ पर जिसको आई, आई नॉट बोल रहे हैं, आई नॉट मतलब क्या, ए स्क्वायर या आर नॉट स्क्वायर. ठीक है, तो तीनों एक्सप्रेशन भी आपको याद रखने हैं और साथ में इसको सिंप्लीफाई करने के बाद ये जो रिजल्ट आता है इसको भी आपको याद रखना है, ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 23। क्वेश्चन नंबर 23 देखिए, पिछला ही जो अभी एक्सप्लेन किया हमने, इसका आंसर तो ऐसे मिल गया कि एन स्लिट ग्रेटिंग के लिए मुख्य उच्चिष्ट की तीव्रता अनुक्रमानुपाती होती है, तो इंटेंसिटी के लिए I proportional to N square होता है। ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का। क्वेश्चन नंबर कौन सा है, क्वेश्चन नंबर 23, तो ऑप्शन नंबर सी जो है वो करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, I proportional to N square. अगला देखिए क्वेश्चन नंबर 24। क्वेश्चन नंबर 24 में कह रहे हैं the principal focal length of zone plate is maximum for. जो प्रिंसिपल फोकल लेंथ होता है जोन प्लेट का वो किस कलर के लिए मैक्सिमम होगा? तो आपको पता है कि जो जोन प्लेट का फोकल लेंथ होता है, general formula F M equal to R N square upon two M minus one और यहाँ पर एन इंटू लैम्डा, ये एक्सप्रेशन है जोन प्लेट के फोकल लेंथ का। अब इसमें कह रहे हैं कि प्रिंसिपल फोकल लेंथ की बात कर रहे हैं, कौन से जोन की बात हो रही है ये नहीं बता रहे, लेकिन कौन से फोकस की बात हो रही है। ऑर्डर ऑफ फोकस हमें पता है। प्रिंसिपल फोकस का मतलब कि ऑर्डर ऑफ फोकस एम की वैल्यू कितनी लेनी है, 1 लेनी है। एम की वैल्यू 1 जो है इसी को हम बोलते हैं प्रिंसिपल फोकस। बाकी कौन से जोन की बात हो रही है तो इन जनरल कोई भी जोन हो सकता है, मतलब ऑर्डर ऑफ जो जोन है वो उसको आप एन रहने दीजिए, इसको आर एन रहने दीजिए। तो यहाँ से आपको पता चलेगा F one is equal to R N square upon, यहाँ पर 1 रखेंगे तो ये 1 आ जाएगा, तो ये हो जाएगा एन इंटू में लैम्डा। और आपको ये बताना है कि किस कलर के लिए इसकी वैल्यू मैक्सिमम होगी। तो आप देखिए इस फार्मूले से एफ की वैल्यू अगर आपको चाहिए मैक्सिमम तो लैम्डा की वैल्यू चाहिए मिनिमम। मतलब जिस कलर का वेवलेंथ जितना कम होगा उसके लिए जोन प्लेट का प्रिंसिपल फोकस उतना ज़्यादा होगा। तो इन चारों में से सबसे कम जिसका वेवलेंथ होगा उसके लिए प्रिंसिपल फोकल लेंथ सबसे ज़्यादा होगा जोन प्लेट का। तो रेड कलर है, ग्रीन है, येलो है और वायलेट है। आपको पता है विबग्योर के according V I B G Y O R, और ये ऑर्डर है वेवलेंथ के इंक्रीजिंग ऑर्डर का या इसके बढ़ने का। सबसे ज़्यादा रेड का वेवलेंथ होता है, सबसे कम वायलेट का होता है, सबसे कम जिसका वेवलेंथ होगा उसके लिए फोकल लेंथ सबसे ज़्यादा होगा। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो करेक्ट हो जाएगा। ठीक, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अभी पांच छह क्वेश्चन और हैं, इसको भी जल्दी से करते हैं। क्वेश्चन नंबर 25 देखिए, the tip of a needle does not give a sharp image on screen, it is due to. किसी सुई का जो नोक होता है उसका एक शार्प इमेज नहीं बनता, एकदम क्लियर स्पष्ट इमेज नहीं बनता है स्क्रीन के ऊपर, बल्कि वो मतलब थोड़ा ब्लर होता है और फैला हुआ होता है, उसमें बहुत सारे अलग-अलग कलर की वजह से फ्रिंजेज बनती हैं जो। तो कह रहे हैं कि इसका कारण क्या है, refraction of light, interference, diffraction और पोलराइजेशन। तो इसका आंसर मिलेगा आपको Supplementary lectures में, स्ट्रेट एज के वजह से, स्ट्रेट एज की वजह से जब आप Diffraction पढ़ेंगे तो उसमें आपको पता चलेगा कि एक स्ट्रेट एज ऐसे नुकीला सा है, इसको जब हमने रखा, यहाँ पर कोई सोर्स ऑफ लाइट है, तो यहाँ से जब लाइट ऐसे जाती है तो इसकी वजह से क्या होता है, यहाँ पर इस अपर्चर से गुजरने के बाद यहाँ पर होता है Diffraction, और Diffraction के बाद ये होता है कि यहाँ पर इसके सामने नहीं, इसके नीचे तक इसका जो इमेज होता है वो बनता है, इसके बाद डार्क रहता है और इसके ऊपर अल्टरनेट ब्राइट और डार्क फ्रिंजेस यहाँ पर काफ़ी ऊपर तक बनती रहती है। और इसका ग्राफ भी हमने आपको दिखाया था कि ग्राफ कुछ इस तरीके से होता है, मतलब इस सेंट्रल पॉइंट के ऊपर और नीचे की जो सिचुएशन है उसके लिए ग्राफ है ये। ये ग्राफ कुछ आपने देखा होगा इस तरीके का ग्राफ होता है, है ना, इस तरीके से ऐसा ग्राफ होता है यहाँ पर। ठीक है, तो ये आप देखिए कि ये जो ये वाला जो पॉइंट होता है, ये वाला पॉइंट, इसके इधर भी यहाँ तक आपको मतलब लाइट दिखती है, और इसके अलावा इसके दाहिने साइड यानी इसके ऊपर की तरफ जाएंगे तो ये ब्राइट फिर डार्क यानी मैक्सिमा फिर मिनिमा फिर मैक्सिमा फिर मिनिमा, ये धीरे धीरे इसकी इंटेंसिटी कम तो हो रही है लेकिन मैक्सिमा मिनिमा का ये पैटर्न पूरा दिखाई देता है। ठीक है, तो इस तरह का ग्राफ है। तो स्ट्रेट एज की वजह से जो Diffraction होता है उसमें इसका कोई शार्प इमेज प्रॉपर नहीं बनता, बल्कि इस तरीके से Diffraction होने की वजह से यहाँ पर ये काफ़ी दूर तक फैला हुआ इसका इमेज दिखाई देता है। तो इसका कारण क्या है, Diffraction ऑफ लाइट या प्रकाश का विवर्तन। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 26। इसमें कह रहे हैं the approximate area of half period zone. Half period zone का जो अप्रोक्सीमेट एरिया होता है उसका फार्मूला क्या है। हाफ पीरियड जोन क्या है, तो फ्रेस्नेल ने हाफ पीरियड जोन्स का कॉन्सेप्ट दिया था प्लेन वेवफ्रंट की इंटेंसिटी को किसी भी जगह पर कैलकुलेट करने के लिए, कोई भी प्लेन वेवफ्रंट है उसकी वजह से किसी पर्टिकुलर जगह पर कितनी लाइट की इंटेंसिटी होगी, ये कैलकुलेट करने के लिए फ्रेस्नल ने हाफ पीरियड जोन का कॉन्सेप्ट दिया था और इसकी वजह से और फिर इसी के आधार पर जो डिवाइस बना गया, बनाया गया प्रैक्टिकली उसका नाम रखा गया जोन प्लेट, है ना। हाफ पीरियड जोन को प्रैक्टिकली जिस चीज को इंप्लीमेंट करने के लिए जो डिवाइस बनाया गया उसका नाम था हाफ पीरियड जोन्स। तो इसमें जितने भी ये जो जोन्स बनते हैं, इन जोन्स का जो एरिया होता है वो एरिया आपस में इक्वल होता है। किसी भी जोन की हम बात करें उस जोन का जो एरिया होता है वो एरिया का फार्मूला है A is equal to pi और बी और लैम्डा। जहां पर बी क्या है ये समझिए, इस प्लेन वेवफ्रंट के सेंटर से उस पॉइंट का डिस्टेंस जहां पर ये पूरा का पूरा लाइट जाकर के फोकस्ड हो रहा है, इसी को हम बी बोल रहे हैं। इसका मतलब B is equal to focal length के आप बोल सकते हैं। तो कई बार न्यूमेरिकल्स भी आते हैं जिसमें हम इस बी की जगह पर एफ रखेंगे और इसको सॉल्व करेंगे तो हमें एरिया की वैल्यू मिल जाएगी, ठीक है। तो ये इसका आंसर हो जाएगा पाई बी लैम्डा, यानी कि ऑप्शन नंबर बी जो है वो करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना। हाफ पीरियड जोन्स का ये एरिया का फार्मूला। अच्छा, ये जो हाफ पीरियड जोन्स होते हैं इनके पीरियड में कितने का डिफरेंस होता है, नाम इसीलिए रखा है ना हाफ पीरियड जोन का मतलब कि किसी भी दो लगातार जोन के बीच में जो टाइम पीरियड का डिफरेंस है वो कितना, हाफ पीरियड यानी कि टी बाई टू के। और हाफ पीरियड ये तो टाइम इंटर आपने टाइम का गैपिंग बता दिया, अगर इसको फेज के हिसाब से बताना हो तो आपको पता होगा कि एक पूरे टाइम पीरियड में जो फेज में चेंज होता है वो टू पाई का होता है, है ना, टू पाई का होता है, तो टी बाई टू में कितना का हो जाएगा, पाई का हो जाएगा। और वेवलेंथ की अगर बात करें तो आपको पता है टू पाई फेज में चेंज होने का मतलब उसके आ, आ, आप कर लीजिए पाथ में जो है वो लैम्डा का चेंज होता है, तो अगर इसका आधा ये हो रहा है तो इसका आधा ये भी हो जाएगा। तो हाफ पीरियड जोन्स में किसी भी दो जोन के बीच में टाइम पीरियड का कितने का गैप होता है, टी बाई टू का डिफरेंस होता है, फेज में पाई का डिफरेंस होता है और पाथ में लैम्डा बाई टू का डिफरेंस होता है। इसको आपको ध्यान रखना है, ठीक है ना। ये कैसे आया, ये यहां से आया कि एक पूरे वेव के कंप्लीट होने के लिए जो टाइम होता है that is T, और जो इसमें फेज में चेंज होता है वो होता है टू पाई, और जो पाथ में चेंज होता है वो होता है लैम्डा। तो इसी का हमने आधा कर दिया सबका, तो हमें ये रिजल्ट मिल गया, ठीक है। फिलहाल इस क्वेश्चन का ये आंसर है। अच्छा, यहां पर ये जो जोन्स हैं उन जोन्स के रेडियस का भी, ये तो एरिया का फार्मूला हो गया, रेडियस का भी आप फार्मूला याद रखें कि एनथ जोन के रेडियस का फार्मूला है एन बी लैम्डा, ये होता है, यानी कि इसमें होता है पाई और इसमें होता है एन, इतना फर्क है। ये बी लैम्डा है, यहां भी बी लैम्डा है, लेकिन यहां पाई है, यहां पर एन है और यहां पर स्क्वायर रूट भी है। तो ये एनथ जोन के, एनथ जो जोन है उसके रेडियस का फार्मूला है कि R N equal to under root N B lambda, और यहां पर पाई बी लैम्डा एरिया का फार्मूला हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 27। तो क्वेश्चन नंबर 27 में कह रहे हैं कि diffraction is observed only in, diffraction की घटना कहां पर देखी जाती है? केवल मैकेनिकल वेव में, केवल इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव में, विजिबल लाइट में, या फिर मैकेनिकल और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक दोनों में, है ना। तो आपको हमने बताया इंटरफेरेंस, डिफ्रैक्शन और पोलराइजेशन जो है वो वेव थियरी को सपोर्ट करने वाली फिनोमेना है। इसमें से पोलराइजेशन सिर्फ एक ऐसी फिनोमेना है जो थोड़ा सा रिस्ट्रिक्टेड है, वो सिर्फ और सिर्फ ट्रांसवर्स वेव के अंदर देखने को मिलती है। बाकी आपका इंटरफेरेंस हो गया और डिफ्रैक्शन हो गया, ये वेव को सपोर्ट करने वाली फिनोमेना है, यानी कोई भी वेव हो उसके अंदर इंटरफेरेंस और डिफ्रैक्शन की फिनोमेना होती है। तो यहां पर यह मैटर नहीं करता कि वो मैकेनिकल वेव है कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक है। बाकी आपको पता होगा मैकेनिकल जो है वो दोनों टाइप की हो सकती है, लॉन्गिट्यूडनल और ट्रांसवर्स दोनों, और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव हमेशा ट्रांसवर्स होती है। तो यहाँ पर लास्ट वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, mechanical and electromagnetic wave both, क्योंकि मैकेनिकल का मतलब इसमें लॉन्गिट्यूडनल ट्रांसवर्स दोनों आ गए और इसमें सिर्फ ट्रांसवर्स आ गया, यानी कि आपका वेव चाहे लॉन्गिट्यूडनल हो चाहे ट्रांसवर्स हो उससे फर्क नहीं पड़ता है, डिफ्रैक्शन की जो फिनोमेना है वो उसके अंदर हो सकती है और इंटरफेरेंस की जो फिनोमेना है वो भी उसके अंदर हो सकती है। तो इंटरफेरेंस भी हो सकता है, डिफ्रैक्शन भी हो सकता है, लेकिन पोलराइजेशन नहीं हो सकता। पोलराइजेशन सिर्फ और सिर्फ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव कह लीजिए, या फिर आप ये कह लीजिए कि ट्रांसवर्स वेव जो होती हैं, क्योंकि विजिबल लाइट भी तो उसी कैटेगरी का है, तो जो ट्रांसवर्स वेव होती हैं उनके अंदर पोलराइजेशन होता है, लॉन्गिट्यूडनल वेव के अंदर नहीं होता है। बाकी डिफ्रैक्शन और इंटरफेरेंस किसी भी तरह की अगर वेव है तो उसके अंदर ये फिनोमेना हो जाती है। ठीक है, चलिए तो अब क्वेश्चन नंबर 27 के बाद हमारे पास जो तीन क्वेश्चन शुरुआत में आ गए थे, अरेंजमेंट जिनका गड़बड़ हो गया था उसको देख लेते हैं, उसके बाद क्लास को खत्म करते हैं। तो ये है हमारा क्वेश्चन नंबर 28। ठीक है, इसमें कह रहे हैं कि in a zone plate the radii of circle are, uh, proportional to, अभी अभी आपने देखा कि जोन प्लेट के रेडियस का फार्मूला है under root N B lambda, और यहां पर बी और लैम्डा कांस्टेंट है, बी को तो हम फोकल लेंथ के भी इक्वल लिखते हैं जोन प्लेट के, और under root N B lambda में जो एन है वो एक, अ, नेचुरल नंबर है, तो आप कह सकते हैं R N proportional to under root N, यानी कि जोन प्लेट का जो रेडियस होता है वो नेचुरल नंबर के स्क्वायर रूट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, तो R proportional to square root of natural number, यानी ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए तो ये क्वेश्चन नंबर 28 था। अब देखेंगे क्वेश्चन नंबर 29। तो क्वेश्चन नंबर 29 में कह रहे हैं कि the position of nth minima in the diffraction pattern due to straight edge is given by, यानी स्ट्रेट एज की वजह से जो डिफ्रैक्शन पैटर्न मिलता है उसमें एनथ मिनिमा की पोजीशन के लिए कौन सा एक्सप्रेशन करेक्ट है, सही है, ये आपको बताना है। देखिए स्ट्रेट एज की वजह से जब आपने डिफ्रैक्शन पढ़ा था तो स्ट्रेट एज की वजह से जो जनरल पाथ डिफरेंस का एक्सप्रेशन निकल के आता है, पोजीशन का एक्सप्रेशन निकल के आता है, वो आता है delta x is equal to, ये था A x square upon two A plus B into B.
ये था general expression of path difference in case of straight edge diffraction pattern, है ना। और इसमें इस स्ट्रेट एज से यहाँ जो सोर्स ऑफ लाइट है उसकी डिस्टेंस है ए, और इस स्ट्रेट एज से जो स्क्रीन है उसकी डिस्टेंस है बी, ठीक है। तो ए और बी यहाँ पर ये दोनों डिस्टेंस है। अब ये जब जनरल पाथ डिफरेंस आपको मिल गया तो आपको पता है कि स्क्रीन पर कहीं मैक्सिमा होगा कहीं मिनिमा होगा। तो जब भी हमने आपको बताया है कि Diffraction के केस में मैक्सिमा का एक्सप्रेशन और मिनिमा का एक्सप्रेशन जो होता है वो इंटरफेरेंस का एकदम उल्टा होता है। तो यहाँ पर जब हम इसको जहाँ पर मैक्सिमा बन रहा होगा उस मैक्सिमा के लिए इस वैल्यू को उसके इक्विवेलेंट करेंगे तो मैक्सिमा में क्या लिखेंगे वैल्यू, मैक्सिमा में लिखेंगे two N plus one lambda by two, nth maxima के लिए ये एक्सप्रेशन हो जाएगा। और जब मिनिमा की बात करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा एन इंटू लैम्डा के, ठीक है। अब यहाँ पर कह रहे हैं कि एनथ मिनिमा की पोजीशन के लिए फार्मूला, तो यानी ये जो जनरल पाथ डिफरेंस है इसको हम मिनिमा के केस में इसके इक्विवेलेंट करेंगे एनथ ऑर्डर की मिनिमा के लिए, तो बन जाएगा A x square upon two A plus B into B is equal to N lambda. आप देखिए एनथ ऑर्डर के मिनिमा की बात हो रही है तो यहाँ पर हम एनथ ऑर्डर के मिनिमा का इस सेंट्रल पॉइंट से पोजीशन भी बता सकते हैं। तो एक्स जो लिखा हुआ है ना इसको हम एक्स एन कर सकते हैं, है ना। एक्स मतलब क्या है, सेंट्रल पॉइंट से जिसकी भी ये बात चल रही है, मिनिमा की बात चल रही है, तो मिनिमा का सेंट्रल पॉइंट से पोजीशन। जैसे आपने यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट में करा, करा था, क्या था, X D upon capital D, ये जनरल पाथ डिफरेंस था। फिर इसी जनरल पाथ डिफरेंस को कभी एन लैम्डा के इक्वल करते थे तो हमें मैक्सिमा की पोजीशन मिलती थी, इसी को हम two N plus one lambda upon two के इक्वल करते थे तो इसी से हमें, अ, जो है, अ, मिनिमा की पोजीशन मिलती थी। फिर इसी तरीके से आपने जनरल पाथ डिफरेंस पढ़ा हुआ था, अ, थिन फिल्म के केस में two mu T cos R plus theta करके, plus minus lambda by two कभी करते थे कभी नहीं करते थे, रिफ्लेक्टेड में और ट्रांसमिटेड में। तो यानी कि जनरल पाथ डिफरेंस जो है वह स्ट्रेट एज का ये है। और Diffraction की बात हो रही है तो ये अगर मिनिमा के लिए यूज करेंगे तो एन लैम्डा की इक्वल करेंगे, मैक्सिमा की अगर पोजीशन पता करनी है तो इसको हम two N plus one lambda by two के इक्वल करेंगे। तो यहाँ से इन दोनों को हमने इक्वल किया। अब यहाँ से हम पोजीशन निकालने जा रहे हैं एनथ मिनिमा की, तो X N square, X N square equal to क्या मिल जाएगा, एक्चुअल में इसको हमें ऊपर सॉल्व करना होगा, तो X N square equal to क्या आ जाएगा, ये पूरा पार्ट इधर मल्टीप्लाई होगा और ये जो ए है इधर डिवाइड करेगा, तो ये आ जाएगा एन लैम्डा और इनटू में, इनटू में आएगा टू ए प्लस बी और यहाँ पर बी और अपान में यहाँ पर हो जाएगा क्या, ए, ठीक है। और अब आप यहाँ से एक्स एन की वैल्यू निकाल लीजिए, तो एक्स एन इक्वल टू इसका स्क्वायर रूट लेना पड़ेगा और स्क्वायर रूट लेंगे तो क्या हो जाएगा, स्क्वायर रूट जब हम यहाँ पर लेंगे तो ये पूरा का पूरा स्क्वायर रूट के अंदर जाएगा, तो हम किसको कैसे लिखेंगे, two A plus B into B और साथ में लैम्डा और अपान में ए, और इसके बाहर लिखेंगे अंडर रूट क्या, एन।
और आप देखिए कि अगर एक मोनोक्रोमेटिक लाइट की वजह से ये सारी घटनाएँ हो रही हैं, फिनोमेना हो रहा है, तो यानी लैम्डा की वैल्यू कांस्टेंट है, ए और बी की बात करें ये पूरा कांस्टेंट है, जो टू लिखा है वो भी कांस्टेंट है, यानी कि ये जो टर्म आपको दिख रहा है यहाँ पर, ये पूरा का पूरा टर्म, इसको हम एज अ कांस्टेंट ट्रीट कर सकते हैं, इसको हम के बोल सकते हैं। तो आपको मिल जाएगा X N is equal to, यहाँ से आ जाएगा एक्स एन इक्वल टू, ये हो गया के और उसके साथ में आ जाएगा अंडर रूट एन, और एन का मतलब है ऑर्डर ऑफ मिनिमा। कौन से मिनिमा की बात हो रही है, फर्स्ट मिनिमा, सेकंड मिनिमा या थर्ड मिनिमा, वो यहाँ स्क्वायर रूट में रहेगा, बाकी यहाँ पर आएगा कांस्टेंट। ठीक है, आई थिंक हमने पिछली बैच में जब पिछले साल पढ़ाया था तो वहां पर एक मिस्टेक हुआ है कि हमने जो कांस्टेंट के लिया हुआ है उसमें हमने इस टू को नहीं लिखा था, यानी हमने सिर्फ इतने पार्ट को के लिखा था। अगर इतने को आप के लिखेंगे तो ये बन जाएगा अंडर रूट के अंदर, यानी इस एन के साथ टू भी आ जाएगा, और इस एन के साथ अगर टू आ जाएगा तो फिर आपको दूसरा कोई ऑप्शन मिलने लगेगा। तो इसलिए आपको ध्यान रखना है कि वो मिस्टेक है, क्योंकि टू भी कांस्टेंट है ना, टू भी तो कांस्टेंट है, तो उसको हम इस कांस्टेंट के साथ क्यों ना लिखें। अब वहां पर किस वजह से क्या सिचुएशन थी, कैसे छूट गया नहीं पता है, तो वो टू भी इस कांस्टेंट के साथ काउंट होगा, यानी ये वाला आंसर करेक्ट नहीं होगा। ठीक है, तो आप लोग जो नोट्स यूज कर रहे हैं उसमें ये करेक्शन कर लीजिए, वहां पर ये टू छूट गया था तो उसके हिसाब से ये आंसर आएगा जो कि नहीं पॉसिबल है, ये गलत है, क्योंकि टू भी कांस्टेंट है, ए और बी और लैम्डा भी कांस्टेंट है, तो ये पूरा का पूरा कांस्टेंट, इसको इकट्ठा हम के बोलेंगे, तो बाहर सिर्फ बचेगा क्या, ऑर्डर ऑफ जो हमारा मिनिमा है, जो फ्रिंज है, सिर्फ वो वेरिएबल है, बाकी पूरा कांस्टेंट है। तो X N equal to some constant और अंडर रूट एन। ठीक है, तो ये हो जाएगा, अ, स्ट्रेट एज के Diffraction पैटर्न में मिनिमा, एनथ ऑर्डर के मिनिमा का एक्सप्रेशन, यानी ऑप्शन नंबर सी जो है वो करेक्ट हो जाएगा। अगर आपको मैक्सिमा का पोजीशन पता करना है तो मैक्सिमा के लिए ये वाला आंसर आपका करेक्ट हो जाएगा, under root two N plus one और बाहर सम कांस्टेंट किया जाएगा, यही वाला पूरा कांस्टेंट। और ये कब आएगा, जब आप इस चीज को इसके इक्विवेलेंट करेंगे तब। ठीक है, तो आपको ऑप्शन नंबर ए मिल जाएगा। ठीक, चलिए अब इसके बाद हम आज की इस क्लास के लास्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, और ये क्वेश्चन हम नहीं करेंगे, ये आपके लिए होमवर्क है। सिर्फ एक क्वेश्चन हमने 29 क्वेश्चन किए हैं, एक क्वेश्चन आपको करना है। The radius of 10th zone in a zone plate of focal length of 20 centimetre for light of 5000 angstrom will be, यानी कि 10वें जोन की त्रिज्या बतानी है जिसकी फोकस दूरी है 20 सेंटीमीटर और जो लाइट यूज किया गया है उसका वेवलेंथ है 5000 एंगस्ट्रॉम। ऑप्शन है 10 सेंटीमीटर, 1 सेंटीमीटर, 100 सेंटीमीटर, 0.1 सेंटीमीटर। तो इस तरह का एक क्वेश्चन हमने पीछे किया था, लेकिन उसमें हम फोकल लेंथ निकाल रहे थे। तो इस वाले क्वेश्चन को आप लोग सॉल्व करिएगा और जो भी इसमें से आंसर करेक्ट है उनको आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। ठीक है, चलिए तो आज के लिए बस इतना ही, और इसी के साथ आपका वेव ऑप्टिक्स का ये दूसरा टॉपिक कंप्लीट हो गया। इसके पहले हमने इंटरफेरेंस पढ़ा था, आज Diffraction हो गया। अब इसके बाद पोलराइजेशन पढ़ेंगे और लेजर पढ़ेंगे और ऑप्टिक्स यूनिट को कंप्लीट करेंगे। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही, बाकी आप लोग पढ़ाई करते रहें और अपना ध्यान रखें। Thank you.